अब दोस्तो हमारे शायोग के लिए और हमारी मीटिंग की सफलता के लिए हमारे बहुत सारे मेमान आये हैं हम उनको धनिवाद देते हैं और उनमें से एक है श्रीप प्रकास उपाद्याजी जो प्रड़क्शन एसोशेशन के अध्याख्ष हैं हम उनसे अलोद करते हैं कि वो आगे की लाइन में आकर हमारे कारिकरम को हमारी सबान की सफलता के लिए सायोग दें श्री प्रकास उपाद्याजी और उनकी टीम और उनकी टीम किसे प्रकाउस्तर उपादिया जी का सम्मान करें है अधने हैं वह मुष्थ जो सबसे बार स्वागत का जो हमारा ह disp全 ओधार वो सिर्फ तालिय और उसको सुनके आप जिनका सावगत कर रहे हैं वो और भी घर्वान मित हो जाएगा और हमारा हमारे कारिकर्म का सफलता के लिए वो प्रयास करेगा संतोष तिवारी जी मंच पर आजाएं सरोच खान और संतोष तिवारी जी शारुक खान और संतोष तिवारी जी मंच पर आजाएं शारुक खान और संतोष तिवारी जी मंच पर आजाएं हमारे सभी बेहमान हमारे सभी अतिती हमारे सभी गैस्ट हमारी इस मीटिंग के लिए कि इस मीटिंग के इस सभा के विटनेस हैं दोस्तों याद रखो अगर हमका सम्मान नहीं करेंगे तो शायद हमारी इस सभा के लिए कोई प्रमान नहीं रहेगा कर दोस्तों सभा की कायर करभी की सुरुवात सबसे पहरे दीप प्रज्वलित करके किया जाता है जैसा कि हम समझते हैं कि हमारे घर में जब अंधेरा होता है बिना दिया जलाए उजाला नहीं होता है और हम छोटे-मोटे घर के भी कारकरम बिना दिया जलाए नहीं करते हैं वैसे ही आज इस कारकरम की सुरुवात इसका आरंब दीप प्रज्वलित करके करेंग दोस्तों बहरे रखिए सारे कारिकरम विदिवत पूर्ड होंगे आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा इसकी गारंटी हमारे माननिया देख्श महोते देते हैं बहुत अच्छा लग रहा है शायद इतना बड़ा मैदान भी हमारे मेंबर और उनके परिवार वालों को कम पड़ रहा है लेकिन दोस्तों अगर हमारे दिल में जगा है तो मैदान की क्या जरूरत है आपका ही कारकरम आपको ही सफल बनाना है करता है महापूर वसरी पर्वीना ताई ठाकूर हमारे बीच पहुंच चुकी है आप लोग जोर-क। दार तालीं से उनका सवागत कीजिए जोर-क। तालीं से स्वागत कीजिए। प्रवीना ताई ठाकोर आपका बहुत-बहुत धन्यवाद कि आपने अपने व्यस्थ कारेकरम में से इस कारेकरम के लिए वक्त निकाला बहुत-बहुत स्वागत सब घंद मानने आती थिएं का बहुत-बहुत स्वागत अभी कुछी समय बाद विदिवत रूप से मीटिंग शुरू की जाएगी जिसकी अध्यक्षिता जो है टीपी अगरवाल सर करेंगे प्रवीना ताई ठाकोर जो है वो प्रथम महापौर है महिला प्रथम महापौर है इसलिए उनके लिए और जोतार टालियां बनती है यहां पर वताया गया था कि एक वर्कर है जिन्होंने अपनी बच्ची जो है उसको वकील बनाया है, तो इसी तरह से जो हमारी बच्चीयां है, मावैने यह वो आगे आ रही है, जोरदार तालियों से स्वागत किया जाए परुणा ताई महापौर का, वसाई विरार महानगर पालिका की वो पहली महिला महापौर है, ज जोरदार तालियां, शिवसेना के नवीन दूबे जी हमारे साथ हैं, नवीन दूबे जी के लिए वो उप्परमुख हैं शिवसेना के उनके लिए भी जोरदार तालियां, नवीन दूबे जी शिवसेना में उप्परमुख, आपकी तालियों के आवाज जो है वो बहुत धीमी है जबकि लोग जो है वो हमारे जो मेंबर है वो बहुत जादा है यहाँ पर बैटे हैं जब तक जोरदार तालियां मंच तक नहीं पहुंचेंगी तब तक जो जोश है वो नहीं बनेगा सो एक बहुत जोरदार तालियां मजा दीजिए बहुत बहुत धन्यवाद सल्मान सैयद जी हमारे जो पेटा बांदने वाले हैं वो परवीना ताई महापोर जी को पेटा बांद रहे हैं सल्मान सैयद जो की गिनिस बुक ओफ रिकार्ड में भी जिनका नाम है एक मिनट में द जोर्दार तालियां आप में से और हम में से एक हैं वो Хaff मान्वाव भूत थन्यवाद क्या बात है अबीन दूबे जी आये हैं अभी उप्परमुक है शिव सेना से नवीन दूबे जी नवीन दूबे जी का बहुत-बहुत स्वागत बहुत-बहुत धन्यवाद हमारे भी जाने का एस्टोसेशन की शोबा बढाने का उप्परमुक है शिव सेना के पाल घर जिला से नवीन दूबे जी नवीन दूबे जी बहुत-बहुत धन्यवाद नवीन दूबे जी परवीना ताई मैं अब टीपिय गरवाल जो की हमारी मीटिंग के अधियक्ष अभी चुने गए हैं दद्दू जी और सभी गण्माणने अतित्यों को दीप्रज्विलित करने के लिए बुलाना चाहूंगा हमारी मीटिंग जो अब विदिवत रूप से शुरू की जाएगी उसके लिए दीप्रज्विलित किया जाएगा उसके लिए मैं टीपिय अगरवाल जी को बुलाना चाहूंगा रजा मुराद सर्जी उसके निवेदन हैं कि वो दीप्रज्विलिन की इस अनूठी परंपरा को आगे बढ़ाएं सभी गन्मानने आती थियों का आप सभी मेंबर्स की तरफ से बहुत बहुत स्वागत मैं आपको बता रहा था कि ये अम्बुलेंस जो आपकी एक्ता की वज़े से एक प्रड़क्शन हाउस स्वास्टिक प्रड़क्शन हाउस ने हमारे मेंबर्स के लिए दी गई है ये आपकी association और आपकी एक्ता को दिखाती है कि हमारी association कितनी मजबूत है और आपको जो booklet दी गई है उसमें लिखा गया है हमारे जो कैशिंग आमदार राम कदम जी है उन्होंने लिखा गया है उसमें कि अगर आप कि मेंबर्स को या उनकी परिवार को कोई भी बिमारी या कोई भी प्राब्लम हो तो वो सीधा उनसे तंपर कर सकते हैं association से बात कर सकते हैं ये आपके लिए एक बहुत भी बड़ी खुशकबरी है दीप प्रज्वलन की जो प्रक्रिया है शुक्ला जी ने अभी अभी मुझे बताया है कि राम कदम जी का एक रिपर्जेंटेटिव जो उनकी तरफ से हमारे आफिस में यानि कि एस्टेशन का जो नया आफिस अभी बनाया गया है आपका जो आफिस है उसमें हमेशा बैखता है यह बहुत ही बड़ी बात है कि एक रिपर्जेंटेटिव उन्होंने वहाँ आपकी प्राब्लम्स को आपकी सब चीजों को सुनने के लिए बिठाया हुआ है बहुत बड़ी बात है जी प्रज्वलन की जो अनूठी परंपरा है वो हमारी मीटिंग के जो अधियक्ष है टीपिय अगरवाल जी उनके करकमलों द्वारा पी जा रही है साथ में रजा मुराज जी है रजा मुराज जी इनके बगैर इनके बाइल आस इनके के लिए अधिया मुराज जी हो अधियाज मुराज जी जी में अवार भाज्य जी जी है इनके है अबी है इनके इनके के जुमकाण का बड़ा जाख यंग इनके वाद से से नहीं परीजिन बीड़या दाटी डिकि पतसके तड़ पालगर जिलाव कर दो कर दो जो झाल झाल कि भी जायनो कि भी जो भी जो स्टो मृती है कि प्षेदु में आई मकुछके वातों कि दीको Clay कि ओंगत्री आई कि पाहिएरंग्य कमदा में बूंद्ग मूहिए आई कि पाहिए पाहिएृ कि जाई कि दीको नभधनано हमारी मीटिंग के अधियक्ष शेरी टीपी अगरवाल, रजा मुरासर और बाकी सभी गणमाणने अतितियों का बहुत बहुत धन्यवाद के उन्होंने इस दीप रज्वलन की जो अनूटी परमपरा है उसको आगे बढ़ाया और विदिवत रूप से हमारी जो यह मीटिंग है जो वो अब शुरू होती है जिसके अंदर आप सभी को हमारी एसोशेशन की गतिविदियां, उनकी उपलब दियां और सब चीजें जो है वो बताई जाएंगी वैसे तो आप सभी को मेंबर्स को यहां पर एक बुकलेट दी गई है जिसके अंदर सब चीजों का डिटेल में मतलब संक्षिप में उसका वरनन किया गया है कि क्या क्या जो आपकी एसोशेशन है वो आपके लिए कर रही है चाहे वो मेडिकल बेनिफ है चाहे आपके बच्चों को पढ़ाना है चाहे जो आपकी बच्चीयों की शादी है वो सब डिटेल जो है उसमें लिखी गई है आप वहां पर पढ़ सकते हैं कि आपकी एसोशेशन ने इस 33 वी वर्ष गांट पर आप सभी मेंबर्स के लिए क्या-क्या नही नहीं जो स्क टीम्स है वो की गई है कि हमारे मीटिंग के अधियाक्ष टीपी अगरवाल जी का बहुत-बहुत धन्यवाद हलो सभी आदमी से सबसा बैठ जाने के बाद प्रग्राम चालूने से पहले राश्ट्रिय गान होगा उसके बाद प्रग्राम चालू होगा सबी मेंबरों से रिक्वेस्ट है साउंड वाले राश्ट्रिय रखे प्लीज सबी मेंबरों से रिक्वेस्ट है और हमारे मजदूर विजन के जितने हैं सब लोग खड़े हो जाए हमारे देश का राश्ट्रिय गान शुरू होने जा रहा है आप टोटल डिपार्ट्मेंट से रिक्वेस्ट है कि आप लोग सब खड़े हो जाए आप पटनायक आप भी उट जाए यह हमारे देश का सम्मिधान है कोई भी हो हमारा राश्ट्रिय गान चालोगा तो आपको उटना पड़ेगा म्यूजिक सिस्टम से अनुरोद है कि राश्ट्रिय गान का कैसे चालू करते हैं इससे कि सब को प्रफून सके हैं करते हैं झाल झाल भारत मता की भारत मता की जै हिंद जै हिंद जै भाराष्ट्र दोस्तों राष्ट्रगार होने के साथ ही हमने आज के गइटांतर दियोस को सम्पान दिया जैसा की जरूरी है हमारे लिए उसके बाद अगला कारिकरम सुरू होने से पहले मैं आप सबसे अन्रोध करता हूँ हमारे अद्येक्श्मूदे गए हैं और अब वो हम से नहीं मिलने वाले हैं हम उनकी आत्मा की शांती के लिए अध्यक्ष महुदे से अन्रोद करते हैं और आप सबसे अन्रोद करते हैं कि एक मिनुट के लिए खड़े होकर उनकी आत्मा की शांती के लिए पूर्ण जो हमारे मिंबर जो एक साल के अंदर में जिनका दिहान थो गया है उनका इंतकाल हो गया है उनके आत्मा के शांथी के लिए आप लोग के एक मिंट का मौन रखे हमारे मिंबर भी हैं जो हमसे भी चुड़ गए हैं दन्यवाद दोस्तो अब आप लोग अपनी आपणी जगार पर बैठ जाएं और आगे के कारकरम के लिए मैं अध्यक्ष मौदे से विनंती करता हूँ कि सबसे पहले वो हमारी सभा के लिए हमारे मेंबर्स के लिए हमारे सभी वरकर्स के लिए उनकी परिवारों के लिए अगर कुछ उनके पास हमारी सुरक्षा के लिए और हमारे रोजगार के लिए कुछ विचार हैं तो हमारे अध्यक्स मोदे अपने विचार प्रकट करें, जिससे हमारे सभी मेंबर उनके विचारों से अवगत हो जाएं. वहीं पे रुक जाएं, सार वहीं रुक जाएं, सार एंपे रुक जाएं. मंच में बैठे सारे साथी और जितने मेंबर्ज यहां पर आए हुए सब को में पिरा नमस्कार और हमारे मानिया देख्ष महोदे कुछ अपने विचार आपके लिए रखेंगे कि आप अपने हतियार का उप्योग जरूर कीजिए बंदुख नहीं है आपके पास आपके पास सिर्फ दो हाथ है और तालिया है पिरम सुरेज सेटिंग जनरे मजदू यूनियन के जितने मेंबर्ज यहां पर हैं और जितने अधितिकन स्टेज पे हैं सब को मेरा नमस्कार और मैं आप सब को अपनी तरफ से बेस्ट विशिश दे रहा हूं और मैं चाहता हूं कि जितने मजदूर यहां पर काम करते हैं जितने वकर्श हैं जितने शेटिगेंन नहीं है और सब प्रोड़ूसर्ज को बहुत बधाई दे रहा हूं और सब प्रडूसर्ज को Łkó एक ही रिक्वैस्ट करूँगा कि वर्कर्स की पेमेथ बिकुल ठीक होन और शिवास्तर जी को, दद्दू को और सब को मेरे तब से बहुत-बहुत हर्दिक बदाई Thank you very much दोस्तों हमारे अद्देक्ष मोदे ने जो हमारे लिए वच्ण दिया है हमारे सुरक्षा के लिए मैं अद्देक्ष मोदे को बहुत-बहुत धनिवाद देता हूँ और आज के काहिर कर्म की सुर्वात में सबसे पहले हमारे मानने जन्र सेकर्टरी स्री गंगेशोलाल स्रीवास्तो जिसन को हम संजु के नाम से जानते हैं वह कुछ हमारी मेंटिंग के लिए बोले हमारी मेंबर्स के लिए बोले उनके परिवारों के लिए बोले वो क्या चाहते हैं हमारी मेंबर्स के लिए उनके मन में क्या है वो हमारी मेंबर्स के समने व्यक्त करें अपने विचार माने मिटिंग के अध्यच वह मंच पर बैटे सभी सम्मानी अधितियों को हमारा आधर पुड़क नमस्कार वह उपस थी सभी सीनियर मेंबर वह साथी मेंबर उनको मेरा और उनके परिवार को मेरा आधर पुरुवक प्रणाम वह अगरतन दिवस की हर्दिक सूप कामना है दोस्तों मुझे बासर देना तो आता नहीं लेकिन चार साल में लोगों ने जो मैं साल बर में काम करता हूँ वह आप लोगों के बीच में रखता हूँ बहुत अच्छा बासर नहीं देने आता लेकिन काम का है काम जो मैं अपने मेंबरों का उनके सुखदुख में और उनकी जो अनुभावा है क्योंकि मैं भी आप लोग के साथ में काम किया हूँ वह अनुभा है मुझे ओ मैं आप लोग के बीच में और जो भी साल बर में जो मुझे बिरोध भी मिलता है और प्यार भी जो बिरोध इतना मिलता है इसके लिए सबी मेंबरों का पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों मैं इस चोथा बार है कि जो सालाना लेखा जो को आप लोग को दे रहा हूँ हमारे आने के पहले कभी भी यह क्यों माइक पे बोला जाता था मैं लिखित रूप में आप लोग को देता हूँ और सबसे बड़ी बात मैं चार चीजों पर चर्चा करने वाला हूँ पहला तो हमारा अच्छी बात है कि यहां पर आज पोडूसर एस्योशन के अध्याच हमारे मीटिंग के अध्याच है हमारे वरकरों की हमारे मेंबरों की असुविदाय क्या है उस पर साहथ अगर इनके रते वे हम आप लोग के सहयोग से इनसे बोलेंगे तो हमारी अच्छी मेसेज जाएगा और साहथ हो मानेंगे क्योंकि हमारी डिमांड पोडूसर लोगों से ही रता है और जहां तक अंदाजा है मैंने की पोडूसर को सपोर्ट करते ही है लेकिन बीच के जो बीचवलिये लोग है उनके कारण हमें तकलीफ होता है और मैं मानी टिपी अग्रवाज जी मिटिंग के अध्यस से अन्रोथ करूँगा कि हमारे पेमेंट में जो बीचवलिये बीच में आते हैं सारे पोडूसर से करके उसे दूर करनी की कोशिस करें दोस्तों मैं पहला पहला तो डिमांड अपना सुनाओंगा दूसरा हमने जो एक ती-चार साल में जितनी उपलब्दी प्राप्त किया है जो हमने यूनियन को आगे बढ़ाया है उसके बारे में बात करेंगे इसके बाद जो मेरे उपर आरोप लगता है उसके बारे में भी आज बात करूँगा क्योंकि ऐसा नहीं कि हमने अपनी जो उपलगदी बता है लेकिन मेरे उपर आरोप क्या लगा है वो भी आप लोग के सामने आज बताऊँगा इसके बाद आरोप लगाने को उपर आरोप लगाने वाले जो है उनके उपर भी आरोप लगा हुआ उसको उसको मेरे उपर जो आरोप लगा हुआ उन्हें साबित करने के लिए सोचना पड़ेगा लेकिन मैं उनके उपर जो आरोप लगा हुआ वो आप सबको पता है पहले तो आरोप से ही स्टार्ट करते हैं कि मेरे उपर आरोप क्या लगते हैं पहले बिरोधियों का इलजाम रहता है कि 35 करोर छोड़के गए थे 40 करोर छोड़के गए थे कभी 37 करोर छोड़के जाते हैं कुछ भी बोलते रहते हैं तो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, 24 करोड 66 लाक रुपया है, 43 जाद 789 छोड़के गए थे, उससे एक रुपया भी जादा अगर छोड़के गए हैं, तो मैं उन्हें चैलेंज करता हूँ, आके साबित कर दे, उसके बाद दूसरे दिन मैं इंडस्री में चेहरा किसी को नहीं दिखाऊंगा, दूसरा नए आफिस का मैटर ले दे, हम बोलते हैं कि नए आफिस इन्होंने अपनी बीबी के नाम पे ले लिया, दो साल तक काफी चर्चे में था, थोड़ा लेट हुआ आफिस बनने में पेमेंट देने में, इसलिए लेट हुआ, लेकिन आज सांदार आफिस आप लोग के बीच में 600 स्कौर फिट से हटा करके, सारे 4000 स्कौर फिट, जिसमें सारे मेंबर स्वयोग हैं, और सारे मेंबर उसके सेहरदार है, आज हमने वो करके दिखाया है, और आज वो आफिस किसके नाम पे है, सारे मेंबरों को पता है कि मेरे बीबी के नाम पे है, कि यूनिन के नाम पे है, सामने बोर्ड लगा हुआ है और रिश्टी का पेपर भी मैंने अगले बारी बैनर दुआरा सबको दिखाया था दूसरी बलोरो गारी की चर्चे जोरो में थी कि बलोरो गारी चोरी करके यूपी लेके गए और एक समय इसा तक इस समय चोरी किये थे मेरे गाओं एक भाई रते हैं वकील है उन्होंने बलोरो लिया था तो यहां से वहां पर तक ख़बर ले करके कि संजुसर वास्तों ने चोरी करके बलोरो गाओं में भेज दिया तो कोलापुल में मंदिर के पास से मिल गया और यूनेन आप इसमें प्लोरोगारी खड़ी गया है एक और जोरो में चर्चा आज कल चर्चे में है कि बिना कमें मेंबरों के अनुमति के राम कदम जी को चेर्मेन बराया गया मैं आपको पहले बता रहा हूँ 1990 में जब मिथुन चकुर्टी को 1990 में सारी कमेटी ने कमेटी ने उनको चुनकर के लाया था 1990 में जैसे हमने राम कदम कुला इसके बाद मिथुन चकुर्ती ने जब तक अच्छा काम किया लोगों को साथ दिया मिथुन चकुर्ती के साथ हमारे मेंबर खड़े रहे और उन्होंने अच्छा काम किया उन्होंने कुछ अपनी नीजी प्राबलम और 26 जनुरी को अगर हमारे चेर्मेन है तो उनको हर 26 जनुरी में कम कम एक दिन तो मेरे लिए टाइम देना चाहिए अ इसमें खुद में छमता हो खुद हमारे लिए कुछ कर सके वैसे चेर्मेन को हमने रामकदम को चुना और अनुमती से इसके बाद आपके सामने 2014 में स्पोर्ट क्लब में बताया और सभी मेंबरों ने सरस्वमती से उन्हें मंजूरी दिया और आज उन्होंने हजारों मेंब सरे थार पंदर में 149 ने लोगों ने रिटार्मेंट बढ़ाता सारे 149 लोग को रिटार्मेंट बढ़न दे दिया गया है कोई एक आदमी विरोधियों को बोलता हूं एक आदमी लाके बता दे कि तुमने नहीं दिया और 2016 में मैंने 50 लोगों का धोशित किया था कि कियह को दिया हाँ साल में अगर 500 लोग बोलेंगे मुझे रिटार्मेंट दे दो तो मैं नहीं दूँगा क्योंकि अगर साल में 500 वरेंगे तो दो साल में जो मारे पास 22 करोर रुपया हो खत्म हो जाएगा तो जो लड़की के साधी का एजूकेसन दिया जाता हूं नहीं हो इस को देखे चार साल में पैसा कतम कर रहा है कि कार्पोरेट आफिस का आरोब लगता कि कार्पोरेट आफिस की क्या जरूओ थी हमारे पहले की कमिटी अंदेरी वेस्ट में लेकिन हमने साधे 13,000 के रेट से जहां पर मेरे मेंबर जादा तर लोग है वहां पर मने आफिस लिया है कार्पोरेट आफिस में हाँ सारे लोगों को अगर हाग कार्पोरेट आफिस में बैटेंगे जिसको जो करना होगा कर ले फइडरेंशन दोरह, बोलते हैं फइडरेंशन ने संज्यूINO को यहाटा दिया पंदर साल के लिए बर खास कर दिया गया है मेरे मेंबरों के जो कि जो भीरोधी लोग ने फइडरेंशन को गलत मैसेश देखे और हमारे मेंबरों का सोसट करने के लिए उस समय के कुछ लोग फेडेसन में बैठे थे की Soiser करने के बारे में गूल रहे थे हम अपने मेंब्ड स्विट की लिए लड़ा इस लिए 15 साल के लिए सुस्पेंट किया गया था और मैं उस द भीर में conjun अंदेरी नहीं, गुंदी वली में भी आफिस अपना, जो रीडोलिप में गया हो, मिलने वाला और अंदेरी के आफिस, जब तक मैं सीट पर हूँ, कोई भी आफिस बेचा नहीं जाएगा, और बढ़ाया जाएगा, आज तीन गाला है, जरूर पड़ेगा, हम पांस गाला ले में सोचेगा, मेंबरों की बुराई सोचेगा, उसको हटाऊंगा, और उसको हटाऊंगा, जरूर पड़ेगा, मैं अगर गलत कर रहा हो, तो मेरी कमिटी मुझे भी आटाएगी, जो यूनियन के खिलाप काम करेगा, वो चाहे चुना रहे या कमिटी मेंबर, उसको हटाऊं ओबी एकत्रत से एफडी है हाँ जो बैंक में एफडी है उसका इंट्रेस्ट आता है लेकिन जो आफिस हमने आठ करूर सारी आठ करुन में लिया है बीना धलाली के ओवी एकत्रत से डिंस आठ सारी आठ करों लिया आज 12 करोर को खड़ी है तो एफडी जिसको jag歌 है कि अभी खत्म हो गया मेरे पास आकर के लिकित में देम उसको औरीनल अबडिल आकर के दिखाता हूं कभी बोला जाता है कि चोर है अभी ने ने मोर्चों में बोला जी गया था संजू चोर हैं संजू मुर्दाबाद तो ऐसे बिरोत को 42,000 लोगों में 150 अगर मेरा बिरोत करेंगे तो मुझे कोई फरक पढ़ने वाला नहीं है मेरे साथ जादा पब्लिक है ना जादे लोग है ना और मुझे कोई फरक पढ़ने वाला नहीं है 150 तो चलते रहते हैं कोई एक घर नहीं समाल पाता हम तो वैलीजर यूनियन का लीडर यूनियन समाल है उसमें 150 तो भी रोत करेंगी अरे तुम पहले अपने जो हाँ जो मेंबर काम करते उनके बारे में भला सोचो ना तब यूनियन के बारे में भला करने के बारे में सोचना और कहा जाता है ताना सा हैं ताना सा हैं मुझे उपादी लोग देते हैं विरोधी लोग ताना सा हैं बसमा सूर हैं तो मैं बता रहा हूँ कि और मुझे कुछ भी नाम देरो मैं ताना सा भी हूँ बसमा सूर भी हूँ लेकिन किसके लिए जो मेंबरे मेंबरों का सोसर करेगा ऐसे आड रेक्टर, ऐसे कुमेड मालुक के तानसाही तरीके से अपना हक वह सुलूँगा और उनके लिए भसमासुर भी साबित होंगा लेकिन विरोधियों के लिए और जो हमारे मेंबरों का सोसर करेगा उसके लिए या था मेरे उपर लगाए गए आरोप और विरोधियों को मैसेज भी देता हो सकता, कुछ विरोधि के भी चाहने वाले हो उनको मैं उनको बोल देना, उनको चैलेंज करता हूँ अगर मेरे उपर एक भी आरोप साबित कर रहेंगे तो जो भी मेंबर में उज़े सजा देंगे मुझे मनजूर है दूसरा, हम लोगोंने आरोप जो लगाए है उनके उपर मैं आरोप लगा रहा हूँ साथ यहां के ज़्यादातर लोग जानते हैं कि यह आरोप सही है यगल सोसाइटी का जो 2005 से उन्होंने सारे 6 करोड रूपया कंपनी एक्ट में रखा हुआ है कंपनी एक्ट में लोगों को धोखा दे करके रखा है क्या कोई भी जन्रल सेकेटरी आवे चाहे मैं रहूं या कोई आवे क्या 6 करोड अलग खोल करके आफिस बैठ जाएंगे तो यूनियन का पैसा ही कतम हो जाएगा अगर तुम इलेक्शन हार गये सारे से करोड देते यहाँ यूनियन में एक्ट्था नहीं काम करता है मैं बंड करने है लोगों को भी पता है मीरा रोड नाइ गाव कर्जत में आप सी बंद करने के लिए पर फोर फजब केरों कि कि दीनों उस पता है सबको पता है कि विस किनार हम सूसलupa य हां लेकिन में यहां बन हो जो-नुनियों को मत दो ऐगर सारे मेंबर चाहेंगे कि- बूरा प्रेविएमेंट यूनियों सबीडे चाहेंगे सारे सोच्वर बंद हो जाएंगे और जो विरोदियों का डाल गल रहा है वह भी बंद delighted यूनियन के खिलाब कोड़ गए बैंक सील करवाने के लिए अभी नया एक मैटर हुआ बंसाली के संजलीला बंसाली के सेट पे एक पेंटर हमारा डेट कर गया उसको संजलीला बंसाली के तरफ से 21,80,000 दिया गया 21,80,000 दिया गया 2,20,000 मेंबरों ने दिया उसको भी जाके पोडूसर से बोला जा रहा है इतना पेंट क्यों दे रहो इतना नहीं होता अरे किसी मेंबर की भला हो रहा है राजनीती करो लेकिन किसी मेंबर का भला हो रहा है वहां तो मरे हुए मेंबर के साथ तो राजनीती मत क मेंबरों वहां भी जाके उसको मना किया जा रहा है कि इतना पेमेंट मत दो क्या उसको मिल गया उसकी फैमिली को मिल गया तो किसी मेंबर को तकलीफ है फैडेशन को कन्फ्यूज करके हमारा गलत तरीके से इलेक्शन कराएगे बिरोधी ने गलत तरीके से कार्ड बनाते हैं हमारे यहां 43,500 है पता चला 45,000 कार्ड नंबर से कार्ड बनाना चालू कर दिये और जो मेंबरों का पेमेंट यूनियन में उनके आता है उससे 2% काटते हैं कई मेंबरों को पता है कि वहां 2% काटते हैं बोले 2% कटेगा अरे लेना तो तुम पोडूसर खुद 2% तुम देता है तुम मेंबरों का क्यों काट रहे हो मेंबर जितना हमारे हमारे यहां भी यूनियन है कोई एक मेंबर बोल दे कि कोई टू परसंट यूनियन काटती है और जब मेंबरों का पेइमेंट जाता उनके आफिस में तो और एक नए आज काल फार्मुरा चला है कि संजुस रुवास्तों के खिलाब साइन करो तब चेक मि मुझे बता है कि 42,000 में मेरे खिलाब अगर खड़ा करना पड़ेगा तो 30,000 लोग खड़ा होएंगे मेरे खिलाब तब कुछ कर सकते हैं 150 से कुछ फरक पढ़ने वाला नहीं है और हर साल 26 जनौरी रोकनी की कोशिस करते हैं अभी नया नया मोर्चा निकाला गया था कुछ अपने जो यूनियन में जो यूनियन का वरकरों का खाते हैं वो लोगोंने भी मोर्चे में मोर्चे गहते ऐसे सारे लोग का वीडियो निकाल लोग और जो जो भी यूनियन के खिलाब काम किया है या करेगा उसका कार्ड कैं उपलबदी वर्व मैंने जो लगाया है। आप सबको पता है लगबग ज्यादातर मेंबरों को पता है कि यह लोग क्या कर रहे हैं और यह आ रूप है। हर हर जो आरोफ है उनके सही और जड़ोत पड़े तो मैं साबित भी करके दिखाऊंगा और उपलब्दी यूनियन ने क्या किया हुआ है नए काड पहला तो नया काड हम लोगों ने जो हमारा 3664 में बनता उसको हमने किस्तवाइज किया हुआ है कि मेंबरों को सुवधार जो कि भी 22 यूनियन में किसी की भी ऐसी आफिस नहीं है मैं गर्व से कर सकता हुआ हमारे मजदूरों का जैसा आफिस किसी का नहीं है सो दो सो लोगों आपे बैठ सकते हैं और हम भी हक से बोल सकते हैं कि हमारा भी आफिस सांदार है और अपाईज मेंबरों को आपाईज जो भ के बाद हमने एक लाग देत का और रिटार्मेंट किया है देहां तो ने पर जो भी मेंबर हमारा देहांत हो जाता है गाउं साव लेके जाना है तो 50% यूनियन देगी अगर लेके जाते हैं 40,000 खर्चा जाते हो तो 20,000 यूनियन देगी बुक द्वारा लेखा जो खाज मेरे आने के बाद हमने हर साल चार साल लोगों को लिखित द्वारा दिया हूं यहां कियो Mrs. Dugald माइक पे नहीं बोला हूं माइक के बोलता तो लोग भूल जाते थे अगर किशी को पूच सकता है कि आपने ची लिखा है क्यों लिकर आप नहीं करते इसलिए लिखके दियां मैं भी नहीं ब день भाई लिखा है जो चीजे लिखा है अगर किसी को उस चीजों पर confusion होगा आ करके मुझसे पूछे पच्चों को हमने संभानित करनाय चालू किया नाया पतता है और हर डीपार्ट वैले जो अपने अपने टाप अपने हैं चालू किया mi хват ठैसर करजत में आज तक खाना नहीं भी को सुब्टाथा लेकिन कहना कमी नहीं मिलता था मेरे आने के बाद मैंने पोरॉसरों से लगना पड़ा लेकिन पोडूसरों निक से करके रिस्पयों पर इंडूर में भी हमने किनीelf कि Principal industry आफिस में चेक के लिए ज consig के लिए जराक्स के लोगों को दिक्त होता है फ्री सेवा हमने आफिस में जराक्स चालू किया जिसको भी जो जडूरते फेराक्स आफिस में probay एंबुलिंस की सेवा फ्री में हम लोगों ने स्वास्तिक पोर्डिक्शन आउस का मैं बहुत बहुत धन्यवार देता हूं उन्होंने हमारे मेंबरों के लिए एक एंबुलिंस दिया है और फ्री सेवा हमारी उनियन उसकी फ्री सेवा चलाएगी और स्वास्तिक पोड़क्सन हाउस के लिए एक बार जोरदार जो हमारे लिए एंबुलिस फ्री में दिया 25 लड़कियों को साधी से पढ़ाई चले के साधी तक हमने करने का वादा किया है उस पे कारे चलुए और पहले जो साधी का लोगों पैसा ठीक से नहीं ले पाते थे आजो प्रधान, मुक्या, नगरसेवक से लिख करके ला रहें उनको सारी उसकी सुविदाए मिल रही है और हमारा पोडूसर के पास हम डिमांड भेल चुके हैं और खास करके कंट्रेक्टर जो एक्कुमेंट कंट्रेक्टर और आड्रेक्टर कंट्रेक्टर है उनको मैं चेताओनी दे रहा हूँ उनके खिलाप अब बिगुल बजगया है अब उनकी खैर नहीं है वो जो हमारे लाइट मैं भाईयों से गोदाम पे फ्री में काम करवाते हैं अब उन्हें बंद करना पड़ेगा अगर वो बंद नहीं किये तो उनके खिलाप हम जोरदार हंगामा करेंगे और ऐसे कुमेंट मालिक के साथ कोई काम नहीं करेगा और उसके लिए सबको सायोग देना पड़ेगा यह नहीं कि लाइट का मैटर हो सेटिंग नहीं साथ देगा सबको एक साथ आ करके आज लाइट मैं के उपर रत्याचार हो रहा है कभी सेटिंग वालों के उपर भी होएगा इसके लिए सब तयार हो जाए और हर लोकेशन पर हमने हर लोकेशन पर अरिवार किया कि जिस भी लोकेशन पर जिस भी स्टूडियो में एम्बूलेंस नहीं रहेगा हमारे मेंबरों की सेटी नहीं रहेगी हमारे कोई भी मेंबर काम नहीं करेंगे और ये सब चीजे लिखित मैं सारे पोडूसर इस्वेशन, सरकार सब जगे भेज रहा हूँ, अगर मुझे विश्वास है कि पोडूसर उस चीजों पर गौर करेगा, अगर गौर नहीं करेंगे तो ऐसे ही स्टूडियो मालिक और ऐसे आड्रेक्टर रिक्विमेंट के दोलन करना पड़ेगा, और मुझे अंदाजा है कि ऐसे में पोडूसर उनके साथ नहों करके हमारे आपके साथ रहने वाला है, और मेंबर जो आड्रेक्टर और एकुमेंट कंट्रेक्विमेंट लेते हैं, वो अब छोड़ दें, और हमारे मेंबरों का पेमेंट, डाइरेक पोडूसर के खिलाप नहीं, इस्ताइक का इसारा दे दिया हूँ, जग़ जग़ पोस्टरों में हमने लगा दिया है, उन दलालों को मैं एक संदेश दे दिया हूँ, एच भी जनुरी के बाद पहले भी हमने प्रेस कंप्रेस किया था, आज भी लोगों के सामने आपसे अन और एक दो दिनों का पेमेंट जो लोग काम करते हैं चाहिए कुमेंट लाइट स्पोर्ट से उसे तुरन देना पड़ेगा, और मंधली मेंबरों का जो मंधली में काम करते हैं, उन्हें 10 से 15 के बीच में पेमेंट देना पड़ेगा, 10 से 15 के बीच बाद अगर पेमेंट दे से पंद्रक के बीच में आप पेमेंट दो अगर नहीं देंगे उनका साथ नहीं देगा हमारे साथ ही ज़रुत पड़े बदर खड़ा रहेगी और सबसे बड़ी बात मन्थली में हमने चार छुट्टी मांगा है आज हर जंगा करता है कोई काम तो हर हटे में एक छुट्टी दिलाए मन्थली मेंबरों को और पिछले दो सालों से जो हमारे मेंबरों की बढ़ोत्री पेमेंट में नहीं हुआ है उस पर भी चर्चे हो रहे हैं वो भी जल्द होएगा अगर नहीं बढ़ा पेमेंट तो हम किसी दूसरे रास्ते पर जाने के लिए तयार रहें और आज आप लोग को इतना बता रहा हूं कि आप लोग का इसी तरह सहयोग रहा आप लोग का इसी तरह सहयोग रहा तो कोई माई का लालों मुझे डरा नहीं सकता बहुत बड़ी बड़ी धंकिया आती है लेकिन मैं डरने वालों आप लोग अगर मेरे साथ खड़े हो ना कोई माई और आज काल जो हमारे दो यूनियन चल ले ही, चार यूनियन चल ले ही, जो काफी डिस्पूटे चल ले ही है, इंडस्ट्री के कुछ सीनियर लोग उसको समझाता करने के एक अगार पे ला रहे हैं, मैं भी यह चाहता हूँ, उनका स्वागत करता हूँ जो सीनियर लोग हैं, क जो हमारे मेंबरों को तोड़ा जा रहा है, हमारा साड़े 6 करोड उप्या गलत तरीके से रखा गया है, उसको एक करे हमने अगले 26 जनियर में भी आप लोग को बोलाता, कि आप में से भी अगर कोई आता है, कि हो साड़े 6 करोड उप्या एक जगह रखेंगे, और एक ही करता हूँ, भी यूनियन के मेंबरों के हित में हमारे साथ आके खड़े रहे, और मेंबरों के हित में सोचे, साज मेंबरों ने जो उनकी गलतियां किया हुआ है, वो माप कर दे, आगे उन्हें कोई मौका मिल जाए, उनको सलाह दे रहा हूँ, वो भी मेंबरों के हित में, म और आफिस में Vide जो भी डिटेल देते जहिए मैं जिस मेंबर कोच यह देने के लिए तेयार हूं और किसी कोई किसी अफवा में और कभी कभी कोई लोग रहते हैं इक कहुम कन्रीन के एकीशिख करते हैं ऐब फ्लीज आप लोगों से हाल जोड़ के बोलता हूं बंद कर दो और जो अगर मैं गलत करता हूं तो मुझसे भी पूछो कि संजु तुम ये गलत कर रहे हो इसका जबाब दो उसका जबाब मैं दूँगा विरोधी भी आते हैं तो विरोधी से पूछो ए तुम क्यों कर रहे हो यह नहीं कि वह आय तो यह अच्छे मैं आय तो मैं अच्छा हमारे कुछ लोग ऐसा करते कुछ लोग तो एक एक सब आप लोग छोड़ दो और अगर हमसे कुछ भी गलतिया हुआ होगा साल बर में दो साल में चार साल में तो उसके लिए आप लोग माप करना और यहां भी जो भी कुछ तूटियां रही होगा आने जाने बैटने में तो यह आपका प्रोग्राम है आप उसके और मेहमानों को सम्मान दीजिए और कुछ भी गलतिया हो दोसे माप करिए जय हिन जय महाराश्य जय मजदूर यूनियान जिन्दावाद मजदूर यूनियान दोस्तों आपने विचार आपके सामने रखे वो आपके लिए थे आपके हित्मे थे अगर हमारी इतनी बड़ी साभा में सबको उनके विचार अच्छे लगे और उसे सहमत है तो कृपा करके अपनी जगा पर बैटे हुए अपने हाथ उटा कर समति प्रदान करें प्लीज हम भी देखेंगे वाह बहुत अच्छी बात बहुत बड़ी बात अभी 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 साउन्ड एस्ट्योशन के चेर्मेन बियन तीवारी जी पढ़ा रहे उनके लिए बहुत बहुत बढ़ाई और एक बड़ी खबर क्यों फेडेशन के भी प्रेशिड दोस्तों कारिकरम बहुत सारे हैं हमारे मेहमानों का स्वागत भी करेंगे लेकिन दोस्तों हम भी समय की कीमत समझते हैं कि किसका समय कितना महान है और कितना महेंगा है हमारे स्री रजामुराज जी और स्री स्री रजा मुराज जी स्री रजा मुराज जी अपने समय के प्रतिबंद में हैं लेकिन दोस्तों एक चीज आपको मानना पड़ेगा शायद एक भी साल ऐसा नेरा होगा जब उन्होंने नागा किया होगा खाड़ा किया होगा हमारे मिटिंग में नहीं आने के लिए हम तो उनको बहुत तहे दिल से शुक्रियादा करते हैं हम उनके करजदार हैं कि वो हमें इतना अशिरवाद देने के लिए उतावने रहते हैं रजा मुराजी और विद्याताई साइद अपने समय के प्रतिबंद में हैं जाना चाहते हैं तो सबसे पहले हम रजा मुराजी का अशिरवाद लेने के लिए अपने उवरकरों के हित्ते हैं उनकी जबान से कुछ दो सब्द जरूर सुनेंगे रजा मुराजी उनका भासर उनकी बात नियारी है आप सब के लिए बहुत जरूरी है पासरे पासरे अश्क माने पूरा नियारी फूरी तर्फबरे उनकी लिए ओपंसा वम होगतने जरूर even चैंड state पासरी यो जो हो act खरत में ज़कोरी जरूरी माने अच्ऌइ मजरूर गश्याए प्रुड़ प्रोपाइप सदर्डाइप मेरे बहुत ही प्यारे प्यारे भाईयों बेहनों मुझे याद नहीं है कि पिछले 25 साल में कोई ऐसी 26 जन्वरी गुजरी हो जब मैं आपके बीच में हादिर ना हुआ हूँ मैं यहां आता हूँ सिर्फ आपकी महबत में वरना दुनिया का कोई इतना अमीर आदमी नहीं है जो हमें पैसे से खरीद ले कोई नहीं है आप से बहुत प्यार है बड़ी गुंजाइश है आपकी मेरे दिल में मैंने एक बात पहले कही थी और आज मैं अपनी बात फिर दोरा रहा हूँ इसी इंडस्ट्री में मैंने पहली स्रांस ली अपनी आँखें खोली मेरे वाले साथ सन बयालीज से फिल्मों में काम कर रहे हैं और जब मैं 1971 में आया तब मेरी शादी नहीं हुई थी मेरी जो फैमली है मेरी जो बीवी है मेरे जो बच्चे हैं वो बाद में हैं मेरी पहली फैमली आप हैं और कोई भी प्रोडूसर कोई भी डारेक्टर आपके बिना ना फिल्म बना सकती है ना तसवर कर सकती है आपका जो कंट्रिबूशन है आपका जो योगदान है उसके बिना कुछ हो ही नहीं सकता मुझे याद है जब एलाइड मजदूर यूनियन की स्थापना हुई थी तब ही मैं था एक छोटा सा पौदा लगाया गया था जिसका नाम एलाइड मजदूर यूनियन था और इतने साल बाद ये एक बहुत ही बड़ा तनावर दरख्ट बन गया है जिसमें फल लगे है ये फलदार दरख्ट है आज आपकी जो यूनियन है मुझे बहुत खुशी हुई कि मैं आपके दफ्टर की ओपनिंग में गया था इतना शानदार आपका दफ्टर है कि ना तो बड़े से बड़े प्रोडूसर के पास ऐसा दफ्टर है और ना किसी एक्टर के पास है और इसका श्रेज आता है जो आपके आपके लीडर्स हैं इतना मैं खुश हुआ हूँ आपके दफ्टर को देखकर इसके अलावा आपकी बहुती स्ट्रॉंग एफडी है फिक्स डिपॉजिट आप से ज़्यादा अमीर कोई नहीं है इस इंडस्टरी में आप सब करोड़ पती हैं क्योंकि वो जो पैसा है वो आप सब का है और उस पे आप सब का हाख है और मुझे बहुत खुशी है कि संजू भाई ने जो कुछ बातें कहीं है बच्चियों के लिए बच्चों की पड़ाई के लिए ये एक बहुत ही अच्छा कदम है और आप सब को बिल्कुल एक परिवार के तरीपे से यहां पे समझा जाता है आज मेरे काफी सिंटा के कारे करता भी आये हैं मैं उनका शुकर गजार हूँ अमित बहल जी आये हैं और साहिला जी आयी है शुशान सिंग साहब आये हैं बहुत अच्छा काम कर रहे हैं बड़ी अच्छी दिशा में सिंटा को ले जा रहे हैं यंग हैं डाइनमिक हैं नया खून है नई सोच है और मैं एक बार फिर उनका शुक्रियादा करता हूँ कि आप आए और इस मेफिल की आके आपने शान बढ़ाई इन सब के लिए दरा जोरतार तालियां बजाईए दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ऐसे बहुत से प्रोग्राइम्स थे मुंबई में भी और मुंबई के बाहर भी जहां मुझे निम्मंतरन दिया गया था मैंने उन सब से माफ़ी मांग ली क्योंकि जब तक मेरी सांस चल रही है और जब तक मेरी डाइरी में 26 जनवरी है वो सिर्फ और सिर्फ आपके नाम है अब तो पता नहीं कि उपर वाला भी गिनकर सांसें देता है इनसान को लेकिन ये मेरा वादा है कि जब तक मैं हूँ जब तक मेरे हाथ पैर चल रहे हैं जब तक मैं होश और हवास में हूँ 26 जनवरी सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है आप साल भर काम करते हैं अपना खून पसीना बहाते हैं तो अगर कोई इतना भी आपको वक्त नहीं देता अगर कोई एक दिन भी आपके लिए नहीं निकाल पाता है तो ये बड़े ताजुब की बात है लेकिन मैं उन में से नहीं हूँ मैं आप में से हूँ और हमेशा आपके साथ रहूंगा और एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ ना सिर्फ आप हमारे वर्कर हैं जब भी कभी ऐसा हुआ है कि हम आउडर शूटिंग पर गए हैं हमें कुछ मुश्किलों का सामना या क्राउड का सामना या कुछ बत्तमीज लोगों का सामना करना पड़ा है तो आप धाल की तरह हमारे आगे कड़े हो गएं आपने लाटियां खाई हैं आपने पत्थर सहे हैं हम लोगों को बचाने के लिए और ये एक बार नहीं हुआ है ये कई बार हुआ है और जब भी खर ये तो आज की पौद है ये जितने बाॉंसर राते पहले कोई बाॉंसर होता नहीं था आप थे हमारे बाॉंसर और आपकी मौझूदगी में हमने कभी अपने आपको अकेला नहीं समझा कई बार कुछ नहीं बच्चियां कुछ नहीं एक्रिसिस काम करने के लिए आती थी और वो घबराती थी क्राउड को दे कर तो मैं कहता था घबराओ मत हमारे मुआफिज हमारी सुरक्षा करने वाले हमारे साथ हैं वो हर तकलीम जहल देंगे वो पत्थर जहलेंगे वो डंडे जहलेंगे लेकिन आप तक आच नहीं आने देंगे और ऐसा एक बार नहीं कई बार हुआ है तो मैं तही दिल से आपका शुक्र गुदार हूँ दिल की गहराईयों से मैं आपकी गदर करता हूँ और जैसा कि मैंने आपसे कहा रजा मुराद हमेशा आपके साथ रहेगा बहुत बहुत शुक्रिया शुक्रिया स्री रजा मुराद जी मैं तो चाहता हूँ अल्ला से बुजारिश करता हूँ भगवान से प्रात्रा करता हूँ कि अगले एक हजार साल तक ऐसे ही स्री रजा मुराद जी हमें आशिरवाद देते रहे हमारे मेंबरों के लिए दुगा करते रहे हैं दोस्तों इसके वाद हमारी दिभ्याताई जो हम्हेले है National Congress की उनको भी सम्हे का भाव है उनको भी जाना है इसके लिए हम चाहते हैं कि हमारे में दोस्त बोलकर हमें मेंबर्स को हमारे वरकर को आशिरवाद दें स्री दिप्या तई श्री विद्याताई अब हुआ अगा इस को है ज़्लोड अगो नमस्थे फिल्म स्ट्ट्डियो सेटिंग एंड अलाइड मजदूर यूनियन की तरफ से आज जो वार्शिक समारोफ हो रहा है यहाँ पर यहाँ मुझे आपने आमंत्रित किया इसके लिए स्रिवास्तों जीग से उनके आभार मानती हूँ और कारेक्रम के प्रमुख अगर्वाल जी, रजा मुराज जी, हमारी महापूर मैडम, मेरे साथ आए हुए वैबो भरारकर जी और सभी मंच पे बैठे हुए, हमारे नेतागर्ण और सामने बैठे हुए यूनियन के सभी सभासत, फिल्म इंडस्ट्री को मैं हमेशा हम लोग देखते हैं, कि फिल्मों का जगमगाहट, फिल्म के बड़े-बड़े एक्टर, बड़े-बड़े सेट लेकिन उनको असल में खड़ा करने वाले कैमेरा के पीछे आप लोग रहते हो और आपकी ताकत बहुत बड़ी है, माभी स्रीवास्तों जी ने जो पताया, मैं आप सब लोगों को शुबकामनाएं देती हूँ और कभी भी आवाज दीजिए, हम लोग आपके साथ है, आपके हक के साथ है, धन्यवाद धन्यवाद है, मैं माने सभी स्री वास्तों से हमारे जन्रेश्ट के दिजिए नोत करता हूँ कि स्री गजामुराजी का सम्मान करें और स्री विद्याताई का सम्मान करें अगर इस्टेज के कम से कम भीर रहेगी, तो इस्टेज बे जो कुछ हो रहा है, हमारे मेंबर सी भी देखें ये, इस्टेज के अपर ख़गए हमारे लोगों से अन्रोध है, तो और मेंबरों को भी हो स्री देखने के मिलेगा और साथी विद्याताई के साथ कदम से कदम मिलाकर उनके सभी दिसान दिजस पे चलने वाले ऐसे वाइबो भरेट कर मैं निविदन करूंगा यूनियन के जर्मनल सेक्रेटरी सिर्वास्तो जी इनका भी फुस्पुखुश देकर सम्मान करें फुस्पुखुश और सम्मान ने चिन देकर हमारे अतितियों का सम्मान यही यूनियन का भे रहा है एक बार जोड़ार तालिया आप अपने अतितियों के लिए क्यों गचिंगरी के लिए अग में अतितितितित्यों के लिए प्यू रहा है वाईवपरे विए जोश्तो हमारी सबसे एक बड़ी संस्था है सिने आर्टिस्ट एसोशियसन उसमें हमारे बहुत से मानिवार जिनकों हम इज़्जत करते हैं और उनके सायोग से भी हम हमारी उज़ी रूटी जलती है तो सिने आर्टिस्ट एसोशियसन सिंटा के नाम से भी जानते हैं संटा के टीम से स्री प्रशाद सीन है और हुनकी टीम के साथ आये हमने उनका हमारी युद्धर की तशाभ से आभार्बेक्ट करते हैं और Sihle Sound Association के प्रिसीडेंट कि शिधी सीमिंति की आया है हमने उनका हमेशा से समझ किया है आज भी समझ करेंगे चमय में साथ-साथ सारे कारिकों चलते रहें हम सब का सम्मान भी करेंगे और श्रीक hunter भलूए पैशन के प्रेशिडेंग लेकिन दोस्तों हम उनका किए आट्चेस स्थे सम्मanta करें तरफ भर अपर प्ला सवाई दिए कि हमारे मेवानों की बहुत बड़ी निश्ट है जैसे आए हैं वैसे हम हमारी तरफ से हमारी उनिन की तरफ से उनका सम्मान करें लिए और और भी जो खारी कम है इसके आगे चालियों के लिए कि दोस्तों समय है है हमारे पास आप अपनी सीट बैठे रहें और सभी कारेकरम का आनंद उठाएं आप आप डियेक्टर एसोसियेशन से आप डियेक्टर हमारे चहेते हमारे दोस्त हमारे मित्र सिरी सुनिजय स्वाल जी आया है कि दोस्तों हमारी इस यूनियन के फाउंडर जिन्होंने नूँ डाली है स्री बसंद काट कर लिया है हम सबका समान करेंगे और उनका अभार बेक्त करेंगे स्री रमेश मिस्रा जी आये हैं नवीन दूबे जी आये हैं हम हमारी मेंबर के तरफ से हमारी उनियन के तरफ से उनको आभार बेक्त करेंगे उनका सम्मान करेंगे समय के उसार ये सिसला चलता रहे है सबसे पहले हम उनका अभार बेक्त करते हैं कि उन्होंने हमारे लिए समझ दिया योगे दुबे जी एक सामाजिक कारकरता भी बोल सकते हैं हमको हमारे हमसे सीनियर भी बोल सकते हैं आपको कुछ दो सब्द अपनी तरफ से बोले जो आपके हित्म होगा योगे दुबे जी योगे दुबे जी बार रहे हैं जो राष्ट्री है बाल अधिकार सर्रक्षन आयोग से हैं भारा सरकार के सदस्य से हैं योगे दुबे जी और इसी के साथ एस्टिशन की तरफ से साहिला चड़ा जी उनका भी स्वागत है सिंटा की जनल सेकेटरी शुशान सिंग जी अमित बहल जी और दीपक काजिर जी उनका भी बहुत-बहुत स्वागत है एस्टिशन की तरफ से योगे दुबे जी आज इस विशाल वार्शिक समारों में मंच पर पस्थित फिल्म स्टूडियोज और एलाइड मजदूर इनियन के महासचिव श्री संजू जी मंच पर विराजमान, फड्रेशन के अध्यक्ष और हमारे समाज के अत्यन्तभी परतिष्थित साउन्ड एसोसिएशन के अध्यक्ष आदर्णिय श्री बियन तिवारी जी बंच पर विराजमान, श्री मती प्रवीना ठाकुर जी श्री टीपी अगरवाल जी उत्तर भारतिय महासंग के राष्ट्री महासचे रमेश जी नवीन जी एक बहुत बड़ी श्रिंखला इसमे मंच पर विराजमान है और मेरा समबाद उस समाज के साथ में हो रहा है उस वर्ग के साथ में हो रहा है जो इस बहुत बड़ी इमारत की नीव है आप सभी मजदूर आप वो स्वस्वर्ग से मेरा समबाद हो रहा है जो बड़ा सा ताजमल तो सभी को दिखाई पड़ता है ये बड़े बड़े फिल्म स्टार ये बड़े बड़े फिल्म कलाकार तो दिखाई पढ़ते हैं लेकिन उस इमारत की नीव आज उनका दर्शन करके मेरे मन में अत्यनती प्रफुलता है मैं रिदे से आपको बहुत बहुत अबिनेदन करना चाहूंगा ये सारी चीजे जो यहां पर दिखाई पढ़ रही है ये सारे फिल्म जो दिखाई पढ़ रहे है ये जो बड़े बड़े सेट यहां पर दिखाई पढ़ रहे है जो बड़े बड़े स्टूडियो यहां पर दिखाई पढ़ रहे है अगर आज किसी के खून और पसीने से अगर वो चमक रहा है वो आपके खून पसीने से चमक रहा है भै आपका लाख लाख अबिनन्दन करना चाहूंगा मजदूर जो कहते हैं कि जो मजे से दूर है वही तो मजदूर है लेकिन श्रिवास्तव जी जो आपके साथ जुड़ा हुआ है जो आपके साथ संघर्ष कर रहा है वो निश्यती साभिमानी है निश्यती वो जीवन में उतकर्ष करेगा ये मैं पुरा अभिनंदन के साथ आपको कहना चाहूंगा मैं बड़े देर से आपको सुन रहा था संज्यू जी बहुत ही गहराई से इनको सुन रहा था और मैं ये अनुभव किया कि किस प्रकार से संघर्ष के रास्ते पे चल कर आज इनों ने ये हजारों लोगों का नेत्र तो यहाँ पर स्विकार किया है हम लोगों को लगता है कि 42,000, 45,000 लोगों का नेत्र करने वाला व्यक्ति उसमें हैंकार होगा उसमें कोई क्या बात होगी लेकिन जो सबसे बड़ी बात संज्यू की है वो है इनकी विनमरता वो है इनकी सचाई है वो है उनकी पारदर्षिता 25 करोड, 40 करोड एक संस्था के पास में है किसी मजदूर यूनियन के पास में इतना पैसा होना ये कोई खाने की चीज़ नहीं है लेकिन जितनी पारदर्षिता के साथ में ये काम कर रहे है मैं रिदे से इनको बहुत बहुत अमननन करना चाहूंगा और मैं एक बात और भी कहना चाहूंगा आपको कि आपने अभी तमाम जिक्र किया कि बहुत सारी और संस्थाएं हैं बहुत सारी अपने लोग हैं लेकिन जिस मार्ग को आपने चुना है शिवास्तव जी इस पे आप आगे बढ़ते रहिए यह हजारों लोग यह लासों लोग जो यहाँ पर हैं एक एक व्यक्ति का आपके साथ में यहाँ पर आशिरवात बना हुआ है आप निश्यत ही बहुत प्रगती करेंगे आपका संगठन बहुत ही आगे जाने वाला है आपके अनेक समारों में मुझे आने का अफसर मिला तिवारी जी आपका नेतृत भी इस वर्ग को मिल रहा है मैंने बहुत नजदीक से आपके कामों को देखा हुआ है और मुझे पुरा विश्वास है कि आपके मागदर्शन से निश्य थी ये यूनियन भी बहुत आगे बढ़ेगा बहुत तरक्की करेगा मैं श्रिश्वास्तर जी को आज दिन बर अनेक कारिकरम यहाँ पर बने हुए है 26 जन्वरी के गंतंत्र के पावन अफसर पर आज अनेक समारों यहाँ पर बने हुए है लेकिन आप सभी लोगों से समबाद करके आप सभी लोगों का अश्रिवात पाकर मुझे बहुत हार्दिक प्रसंता है और फिल्म स्टूडियो सेटिंग और एलाइड मजदूर यूनियन इसके लिए मैं अपनी पूरी सदभावना और पूरी मंगल कामना वेक्ट करना चाहूंगा वैसे जिन संस्थाओं का मैं धेक्ष हूँ वो दिव्यांगों के लिए वीकलांगों के लिए बच्चों के लिए हम लोग काम कर रहे हैं मैं एक बात और कहना चाहूंगा कि लगबख 40,000 लोगों का मुफ्त में हमने बीमा करके दिया हुआ है अगर आप शिवास्ता जी कहेंगे तो आपके यूनियन के तमाम पदादिकारियों कार कारे करताओं का मुफ्त में बीमा करने के लिए हमारा संगठन आपके साथ यहाँ पर खड़ा है और कोई व्यक्ति पर वीकलांग होता है कोई व्यक्ति अगर दिव्यांग होता है तो हमारे संगठन की ओर से हमारे संस्था की ओर से जितना योगदान हो सकता है वो पूरा योगदान करने के लिए हम और आप कंदे से कंदा मिला कर खड़े रहेंगे इस बात का मैं आपको वचन देना चाहूँगा शिक्षा के शित्र में हम लोग काम कर रहे हैं कहीं अगर आपको यह अनुभव होता है कि कहीं पर किसी को एड्मिशन नहीं मिल रहा है आज कोहिनूर के साथ में हमारा स्किल डेवलप्मेंट का टाई अप हुआ है अगरवाल जी कोहिनूर के साथ में बच्चों के लिए रोजगार के लिए हम लोग साथ में काम कर रहे हैं अगर आप कहेंगे तो पूरा एक करिकुलम हम लोग डिसाइड कर लेंगे मजदूरों के लिए ताकि हम उनको कोर्सिज ओफर कर सकें उनको रोजगार अधिक से अधिक हम बच्चों को दे सकें आपके साथ में मिलकर एक नई संस्कृती के साथ में मिलकर हम लोग काम करें और मुझे बड़ी प्रसंदा है कि आज आपके साथ में हर मज़भ का वेक्ती हर जाती का वेक्ती हर धर्म का वेक्ती आज जुड़ा हुआ है कोई कोई हिंदू कहता है कोई मुसलमान कहता है कोई हिंदू कहता है कोई मुसलमान कहता है जो पिड़ा सूर सहता है वही रस्खान सहता है जलाते क्यों हमें धर्म की आग में हमारी रगों में तो हिंदुस्तान बैता है बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत शुब कामना है जुबे जी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद इनोंने हमारे लोगों को बच्छन दिया कि जितने अपवाईज मेंबर है उनके लिए सुर्यूग देंगे और इंसोरेंस करने के लिए वादा के उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद भी अब Ś니다 हमारे वीच हमारे साथ हमें आशिरवाद देने के लिए सिरी गजेंदर चुवान जी आये हैं बहुत पुरारे एक्टर हैं और बहुत लोगों ने महावारत में को देखा भी होगा हम आने के साथ सुचते हैं कि उनका अशिरवाद लेने तो बहुत अच्छा है अभी अभी श्री नवीन दुबेजी भी आया है अच्छा नवीन दुबेजी से की रिक्वेस्ट है कि हो माइक पाई प्लीज नवीन दुबेजी और ओर अभी श्री विसाजी का स्वागत करेंगे नवीन दुबेजी दो सब्द बोलेंगे आप लों के साथ नवीन दुबेजी हमारे बीच में है हमारी एस्सेशन उनसे रिक्वेस्ट करती है कि एस्सेशन के लिए दो शब्द बोलेंगे नवीन दुबेजी जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए नवीन दुबेजी मंच पर उपस्थित सभी महानोबों को नमन करते हुए आज पर जा सकता दिन की आप सभी लोगों को मन से शुबेक्चा देता हूँ सभी वक्ताओं को सुना मैंने संजु शिर्वास्तों कह रहते कि उनके उपर कई बार आरोप होते हैं कई बात उनके बारे में कई जाती है तो मैं इतना ही कहूंगा संजु को कि बात उनीक ही होती है जिन में कोई बात होती है आज आप जो एक काम कर रहे हैं जो आपने बीड़ा उठाया है कामगारों को नयाय दिलाने का मंच बस अभी मानवों का अशिरवाद उनका साथ आपके साथ हाई है इन उनके साथ आपके साथ इतनी वड़ी एक फोज मजदूरों की साथ में तो आपके लिए कोई भी काम असंबव नहीं है फिर्म जगत में हम लोग सुनते हैं 100 क्रोड प्लस 2 क्रोड प्लस 300 क्रोड प्लस लेकिन आज तक हम लोगों ने यह नहीं सुना के कोई पिक्चर वालों ने करोड रूप्या कमाने के बाद मजदूर फंड के अंदर मजदूरों के लिए कुछ दिया मैं चाहूंगा एलाइड मजदूर यूनियन यह ज़रूर एडिमांड करें कि मजदूरों के लिए भी ए इसा आप लोग ने बनाया वही से एक एजुकेशनल पॉलिसी भी हो उनकी सेक्वेड फॉलिसी भी एक हो ताकि आने वाले उनके बच्चों का भविश्य उज्वल और अच्छा हो सके सिर्फ इतना ही कहूंगा एलाइड मजदूर उनियन के लिए किया आन्या है वह राम है और राम के कदम लाने वाले या संजु है तो आप सभी लोगों को मन से शुबेक्शा यताओं से वितना ही कहूंगा रुके नजो जुके नजो दबे नजो मिटे नजो रुके नजो जुके नजो दबे नजो मिटे नजो तुम वो इनकलाब हो जुम कर जवाब हो जाहिंद जै महराश्ट्रो बहुत बहुत धन्यवाद दूबे जी का इसके बाद मैं संजु श्रिवास्तर जी बियन तिवारी जी को रिक्वेस्ट करूँगा कि वो परवीना ताई जितेंद्र ठाकुर जी जो की वसई विरार की प्रथम महिला महापोर है उनका स्वागत किया जाए ब और संजु श्रिवास्तर जी परवीना ताई जितेंद्र ठाकुर का सम्मान करते हुए परवीना ताई जितेंद्र ठाकुर जी वसई विरार की प्रथम महिला महापोर है बहुजन विकास अगाडी से उनसे गुजारिश भी करूँगा कि वो दो शब जो है एसोसेशन के बा प्रभीना ताई महापोर जी का स्वागत करते हुए अभी नंदन करते हुए ही यिझ करते हुएंग एल्या हुए हुएए लगाज हुए ्टो कष भुद घहां छिए अच्प ठन्हें कही हाँ करत disagree प्रवीना ताइसे गुजारिश है कि वो हमारी असेसे़िए दो नियुक है प्रवीना ताइसे गुजारिश है कि इसेसेिशन के लिए दो श्प्ट जो है वो आशिरवाद में जरूर कहें जोर्दार तालिया प्रवीना ताई ठाकुर के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मेडम नमस्कार फिल्म स्टूडियोज सेटिंग एंड अलाइड मजदूर संगतना युनियन इसके आज के वार्शिक संविलन में उपस्थित मंच पर बिराजबान इस कारेक्रम के अध्यक्ष और इस युनियन के सारे पदाधिकारी यहां पर उपस्थित सारे अतितिगण और आप सभी भाईयों तथा बहनों सबसे पहले भारतिय प्रजासत्तक के 67 वे वर्धापन दिन के अउसर पर मैं आप सभी को बहुत-बहुत शुप कामनाएं देना चाहती हूँ यहां आने के बाद संजु जी से एक बात पता चली कि जो 43,000 सदस्य है इस युनियन के उसमें से 15,000 लोग, 15,000 सदस्य जिस वसे विरर शहर महानगरपाली का क्षेत्र की मैं मेयर हूँ, वहां से आते हैं मुझे बड़ा ही अभिमान है कि मेरे परिवार के लोग यहां पर आते हैं और आप उनके लिए काम करते हैं इस युनियन की स्थापना 1983 में हुई थी मैंने थोड़ा बहुत इसमें पढ़ा है बट किसी भी संगटना को स्थापन करना और उसको 32 साल तक चलाना यह बहुत ही बड़ी बात है इसके लिए इस संगटना के जो भी पदाधिकारी रह चुके हैं फिल्मी मजदूरों के लिए जिन्हों ने आज तक काम किया है उन सभी का मैं बहुत बहुत अभिनंदन करती हूँ उनको बहुत बहुत शुप कामनाय देती हूँ कि आपने इनके लिए सोचा इनको न्याय मिले इनको हक मिले इनको अपना अधिकार मिले उसके बारे में जिन जिन लोगों ने सोचा है उन सभी को मैं बहुत बहुत अभिनंदन करती हूँ उनका संजु जी आप भी हमारे क्षेत्र से आते हैं और हमारे वसई विरार का पानी जो है वो बहुत ही डैशिंग है वो आपके भाशन के अंदर मुझे पता चला जिस तरह से आपने इन मजदूरों के हक के लिए आपने जो बाते कही हैं सच में मुझे आपका बहुत ही अभिमान है कि आप हमारे क्षेत्र से आते हैं एक बात जब मैंने मेयरपद की शपत ली थी उस वक्त मैंने कही थी कि लोगों ने जब नेत्रूत्व मेरे हाथ में सौपा है तो मेरे यहां के लोग ये मेरा परिवार है और जिस तरह से एक परिवार का बड़ा व्यक्ति अपने परिवार के सदस्यों के बारे में सोचता है उनके सुख सुविधा के बारे में सोचता है उसी तरह आज से मैं अपने शहर के सभी लोगों के बारे में सोचूंगी ये वचन मैंने लिया था और संजु जी आप और इस यूनियन के जो अध्यक्ष जी है अभी तक पदारे नहीं है मैं भी उनकी रा देख रही थी क्योंकि वो भी बहुत ही डैशिंग है मित्रता निभाने में एक नंबर है क्योंकि मैं उनको बहुत अच्छे से जानती हूँ मेरा बेटा उनका मित्र है संजु जी आपके भाशन में जो मजदूरों के प्रती वेदनाए मैंने सुनी जो पॉलिटिक्स हर क्षेत्र में पॉलिटिक्स होता है राजकरण खेलने के लिए हमारा क्षेत्र पड़ा है बहुत ही बड़ा है पर जब हम किसी के सुख के बारे में सोचते हैं किसी की सुविधा के बारे में सोचते हैं किसी को न्याय दिलाने के बारे में सोचते हैं वहां कतई ही राजकरण नहीं होना चाहिए आपके वक्तव्य में मुझे ये सुनाई दिया कि बहुत सा पॉलिटिक्स आपके इस क्षेत्र में भी हो रहा है आपको बहुत ही तकलिफे दी जा रही है एक ही बात सभी भाई बेनों से मैं कहना चाहूंगी कि अगर एक तीली है उसको आप आसानी से तोड़ पाओगे पर सारी तीलिया अगर एकटित करोगे एकट्था करोगे तो उसको कोई तोड़ नहीं पाएगा आप संगटित रहो आपके न्याय के लिए आपको कभी भी पॉलिटिक्स करना नहीं है आपने जिनके हाथों में नित्रूत्व दिया है मुझे पता नहीं आपके क्षेत्र में किस तरह से elections होते हैं आप किस तरह से voting पददती से ही होता है आपने जिनको चुना है जिनके उपर विश्वास रखा है तो उनको पीछे खिचने की कोशिश कभी मत कीजिए उनके साथ में खड़े रही है जो आपके बारे में सोचता है आपको अधिकार दिलाने के बारे में सोचता है आपको न्याय दिलाने के बारे में सोचता है उसके साथ आप हमेशा खड़े रही है क्योंकि आपने उनको उनके उपर विश्वास रखा है उनको चुन के लाया है एक बात में यहां कहना चाहूंगी कि मेरा बेटा भी फिल्म प्रोड्यूसर है उसने मराठी फिल्म बालक पालक पहली बनाई दूसरी बनाई येलो जिसको राश्ट्रपती एवोर्ड से सम्मानित किया गया और वो भी आप लोगों के परिवार का एक सदस्या है तो एक ही बात संजुजे आपसे कहना चाहूंगी कि यह जो मज़दूर लोग है जो लाइटमेन है या जो कारपेंटर है या जो स्पोर्ट बॉय है वो आज तक इस तरह का काम करते आए हैं कश्ट करते आए हैं पर आप आपने जब एक यूनियन बना ली है आप इसके अंदर एक पद पर है एक काम कर रहे हैं इन लोगों के लिए तो ये बात जरूर सोचेगा आपके भाषन में मैंने वह सुनी है कि इन मजदूरों के बच्चे अच्छे से अच्छी पढ़ाई कर पाएं उनका आरोग्य की इस तरह से अच्छा रहे उसके बारे में आप कोई ऐसे मेडिकल कैम पता नहीं आप लेते हैं कि ने उस तरह के मेडिकल कैम लीजिए इस परिवार की जो महिलाए हैं, उनके आरोग्य के बारे में आपको जरूर सोचना चाहिए, इनके बच्चों के बारे में, इनके पिता, माता, वो तो कश्ट करके आज तक अपना जीवन गुजारते आये हैं, पर आगे चलके उनके बच्चे किसी अच्छी जगापर नोकरी क कर सके, इसलिए उनको एक शिक्षा देनी की आवश्यक्ता है, और शिक्षन के लिए अगर आपको किसी भी तरह की हमारे सहकारे की, हम लोग पॉलिटिक्स में हैं, तो हमारे सहकारे की कोई भी जरूरत पड़े, तो हमेशा हम आपके साथ हैं, पुनर एक बार संजु जी ने इस कारे करम के अंदर भुला करके, मेरा जो सम्मान बढ़ाया है, आप सभी की मैं बहुत-बहुत आभारी हूँ, फिर से एक बार आपको बहुत-बहुत शुप कामनाय देख करके, मेरे दोशब्दे खत्म करती हूँ, धन्यवाद, जय हिंद, धन्यवाद, धन्यवाद, प अजय है, जय है, चारीज़ परसेंट मेंबर उनके चेहते में नुवास करते हैं, और उनको बहुत-बड़ी उमीद होगी, इसके लटाएगों बहुत-धन्यवाद देते हैं, दोस्तों, हम भी समय के कीमत समझते हैं, स्री शुषान सिंग जी, जो सिंटा का नितरत करते हैं अपने टीम के साथ आए हैं, और उनके पास हमें का भाव है, लेकिन हमारे लिए अभी उन्होंने दो सब्द बोले नहीं, हमें आशिरवाद नहीं दिया, अगर हमें वो दो सब्द बोलके आशिरवाद दे दें, तो हम उनको राजू सिर्वास्तों जी आए है, राजू सिर्वास्तों जी का, जो उन्होंने समय दिया है, उसके लिए हम बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं नमस्कार सावधान रहें, सतर्क रहें, सुरक्षित रहें जी ये डालाग, ये डालाग और ये चेहरा आप लोगोंने बहुत देखा होगा, आज उनको सामने से उनको बोलते हुए देखिए मैं जादा लंबी बात करूँगा नहीं, जैसा इन्होंने कहा दो शब्द कहें और मैं तो इंडस्ट्री का ही हूँ, आप में से कई लोगों के साथ काम भी किया है, आगे करता रहूंगा तो मैं या मेरे द्वारा तो ये आपको बताने की जरूरत नहीं है कि आपका कितना योगदान है इंडस्ट्री में और हम लोग साथ में कितना कुछ करते हैं आज ये अच्छा लग रहा है कि सेट पर आप लोग हमारे पीछे खड़े होते हैं याने हमें सपोर्ट देते हैं एक्टर्स को खास कर क्योंकि अंत में जब कैमरा चलता है तो शकल हमारी दिखती है लेकिन मेहनत पीछे एक पूरी टीम की होती है आज आप से आमने सामने बात करने का मौका मिल रहा है इसके लिए धन्यवाद मंच पर जितने सम्मानित अतिती हैं उन सबको नमशकार आप सबको नमशकार गंतंत्र दिवस की हारदिक बढ़ाईया संजु जी आपको और आपकी टीम को धन्यवाद कि आपने सिंटा को यहां मंत्रित किया ये मौका दिया मुझे बात करने का में एक प्रश्ण था अपने मेंबर्स के लिए कि भाई खाना था पूरी यूनिट के लिए एक साह आता है अच्छा नहीं आता है हम सबको मालूम है लेकिन कभी आपने ये सोचा है खाना कैसा भी हो एक्टर्स को कम से कम बैठ कर खाने के लिए जगे तो मिल जाती है हमारे जितने लाइट में हैं स्पॉर्ट बॉय हैं सेटिंग के बंदे हैं उनको बैठ में के लिए जगे भी नहीं मिलती है लंच ब्रेक में खाने की क्वालिटी की लड़ाई तो बाद में करेंगे सबसे पहली लड़ाई ये है जो हम सब को मिलकर लड़नी होगी कि इनसान की तरह ट्रीट्मेंट मिले सब को सेट पर एक सा सब के लिए जगे हो बैठ कर खाने की जो एक घंटा लंच ब्रेक हुआ करता था किसी जमाने में वापस एक घंटे का आराम सारे मज़दूरों को मिले सेट पर लंच के दौरान आज तो बारा बारा घंटे पिस्ते हैं 14 घंटे 16 घंटे पिस्ते हैं सब को सिर्फ पड़ी है प्रोडूसर्स को कि 22 मिनिट का फुटेज कैसे निकले काम कैसे हो रहा है किन कंडिशन में हो रहा है इसकी कोई किसी को फिक्र नहीं है और जो भी यूनियन अपने मेंबर्स के हितों के लिए इमानदारी से काम करती है सिंटा उसके साथ हमेशा खड़ी रहेगी कंडे से कंडा मिलाकर आपने चार शुट्टियों की मांग की सिंटा का पूरा सही हो गए आप जब इसे शुरू करना चाहें जिस तर पर शुरू करना चाहें यकीन मानिये हम आपको साथ में रहेंगे एक नया बदला वाया है नए चेहरे हैं सिंटा कमिटी में काफी कुछ नया शुरू किया है कोशिश ये रहेगी कि आइंदा सेट पर जब भी किसी के साथ कोई प्राब्लम हो वो चाहे एक्टर हो चाहे हेर मेक अप डिपार्टमेंट हो यूनिट का कोई भी सदस्य हो एक बात फिर से धन्यवाद और बहुत बहुत बढ़ाई आपको इतने बड़े महुतसव के लिए उम्मीद करता हूँ हर साल ये महुतसव और बड़ा होता जाए आपकी यूनिट हो और स्ट्रॉंग हो और हम साथ मिलकर इंडस्ट्री को एक नए मकाम पर ले जाएं धन्यवाद धन्यवाद स्री सुसाद्जी हम आपसे ये भी अलोट करते हैं कि आप हमेशा हमारे वरकर को आशिरबाद देते रहें हमारे मेंबर्स को आशिरबाद देते रहें और कभी हमारे आफिस में आकर वहां भी हमारे कामकाज की कुछ देखबाल करें। जोस्तों इसके बाद एक खुशकबर ही आपको देना चाहते हैं। वो खुशकबर ही ऐसा है कि जैसा कि हमेशा आप जानते होंगे बारा लाट्री निकालते हैं हम लोग फांच-पांच हजार की है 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 मैं जर्नल सेक्टिस मोह देख सहम अभरत करता हूं किसी सुसान सिंग्जी को स्वागत करके उनका असिर बाद लें हाँ तो हाँ दोस्तों को खुशकबरी है कि जैसा कि हम बारा लाट्रे हमें सब पांच-पांच-पांच-जार के निकालते हैं तो इस साल के लिए हमारे बहुत ही चहेते पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पां लाटने का सिस्टम क्या होगा हो ठोला सोच समझ कि अभी एराउंस किया जाएगा स्री सुसान जी सुसान संग जी उनका सम्मान करने के लिए स्री संजु स्विवास्तव कुछ से अनुरूद करते हैं सुसान जी का पुश्पगुश और ट्रॉफी देकर यूनियन के जनरल सेक्रेटरी संजु जी सम्मान कर रहे हैं और साथ ही एक अनॉस्मेट की तरफ भी आपका ध्यान केंदरित करना चाहूंगा इस कारेकरम का सीधा प्रसारंड पूरे मुंबई में महसो टीवी पर लाइव चल रहा है आप यूटूब पे और महसो के पूरे नेटवर्क पे पूरे मुंबई के नेटवर्क में लाइव देख सकते हैं अभी सुसान जी का सम्मान सेक्रेटरी महोदे करें इस कारेकरम का सीधा प्रसारंड महसो टीवी पूरे मुंबई के हैथवे और इन डिजिटल नेटवर्क पे आप लाइव देख सकते हैं और यूटूब के जरे भी इस पूरे कारेकरम का आप बेहां बेटे बेटे मोबाइल से भी लाइव देख सकते हैं मैं चाहूँगा अगले सम्मान की और हमारे मित्र अनौस्मेंट करें धन्यवाद जिस तरह से सेंटा के जनल सेकेटरी शुशान सर ने यहां पर बताया कि वो हर एक लड़ाई में आपके साथ है सेंटा में भी उन्होंने बहुत सारे बदलाव किये हैं जिनके लिए वो जिन में से बहुत ही सारी चीजें जैसे ऑनलाइन उन्होंने शुरू की हैं यह बहुत ही नहीं नहीं चीजें इस टीम द्वारा की जा रही है एक एसोसेशन के शिरी संजु शिरिवास्तव जी सेंटा मेंबर्स का सम्मान करते हुए और मैं आप सभी जो जाने के इच्चुक हैं या जा रहे हैं उनको बताना चाहूंगा कि हो सकता है आपका नाम भी लॉट्री में निकल आये थोड़ी देर विराम रखीए अभी लॉट्री की जो प्रक्रिया है वो शुरू की जाएगी हो सकता है आपका नाम भी उसमें निकला है तो प्लीज आप बेठे रहें आपको बता दिया जाए कि अगर आप लॉटरी को मिस कर जाते हैं तो वही लॉटरी जो है वो दूसरे को दी जाएगी पहले ऐसा नहीं था पहले जिनकी आती थी उनको अफिस में इतला कर दिया जाता था लेकिन अभी ऐसा नहीं है जो यहाँ पर प्रेज़ेंट होंगे जो यहाँ पर हमारे साथ बने रहेंगे उनी की जो लॉटरी है वो निकाली जाएगी सिंटा के जनल सेकेटरी शुशान सेंग जी अमित बहल जी काजिर सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद आप यहाँ पर आए एसोसेशन की गरिमा मढ़ाई आपको सुचित करते हुए बहुत खुशी हो रही है कि हमारे बीच में आपके मन पसंद राजु शिरिवास्तर जी आ गए है थोड़े ही समय में वो आप सब के बीच में होंगे राजु जी आये हुए है और साथ ही मैं शिरी जगदीश अमीन अन्ना जो कि मुंबई कांगरिस सेकरेटरी है माराष्ट समर्थ कांगार संगटना उपध्यक्ष है उनका भी स्वागत करता हूँ और इसके साथ गजेंदर चोहान जी जो FTII के अध्यक्ष है उनका भी हाजोड के स्वागत है टीना गही जी जो हमेशा हर वर्ष हमारा होसला बनाने के लिए हमारे अस्वाशेशन के फंक्षन में हमेशा से आती है उनका तहे दिल से स्वागत है गजेंदर चोहान जी का स्वागत करते हुए मैं गजेंदर जी से मैं गजेंदर म्यूजिक थोड़ा कम किया जा है म्यूजिक डिपार्टमेंट आप ध्यान दें कि जब मैं यहां पर बोल रहा हूं तो थोड़ा उसका वॉलिम कम रखें गजेंदर चोहान जी को रिक्रेस्ट है उनको माइक कि वो आ रहे है यही पर आ रहे है कि दो शब्द जो है आशिरवाद के जो शब्द है वो हमारी एसिशेशन को कहें गजेंदर चोहान जी के लिए जोरदार तालिया तालिया जोरदार होनी चाहिए गजेंदर चोहान जी मेरे अपने भाईयों को मेरी नमशकार ये मेरे सामने जो जन समू है ये मेहनत की ताकत का अंदाजा लग सकता है इस बात से आप लोगों के साथ करीब तीन दशक होगे काम करते हुए फिल्म इंड़स्ट्री में और सिंटा जिसका नाम है आर्टिस एसोसेशन का दो दशक से ज़्यादा मैं वहां का सदस से रहा हूँ कारे कारणी का और रोम पुरी साहब से पहले मैं वहां का अद्धिक्ष भी था मैंने एलाइड मज़ूर यूनियन की ताकत को देखा है परका है और पहचाना है ये वो लोग हैं जो इंड़स्ट्री को खड़ा करते हैं ये आप लोगों की बदौलत आप लोगों की महनत की बदौलत फिल्म इंड़स्ट्री चलती है इस महनत को इसका जो आपको रिटर्न मिलना चाहिए उसमें कहीं न कहीं कई बार कमी रहती है लेकिन मुझे बड़ी खुश्ची होती है ये कहते हुए कि अलाइड मज़ूर यूनियन का जो नेतरत है जो कारे कारणी है वो बहुत मजबूत है बहुत सशक्त है जिस परकार से हिंदुस्तान की बाग डोर आज एक सशक्त नेता इमानदा नेता कुशल नेता के हाथ में है मौदी साब के हाथ में है उसी तरह एलाइड मज़ूर यूनियन की जो ताकत है जो लीडर्शिप है जो यहां की लीडर्शिप है वो एक सशक्त ब्यक्ति के हाथ में है जिसका नाम है संजू श्रीवास्ताव और मुझे बड़ी खुशी होती है कि आप अपनी जी जान लगाकर संजू भाई का साथ देते है और मैं संजू भाई को अक्सर देखता हूँ कि वो भी जी जान से अपने वर्कर्स के लिए काम करते है पिछली बार मुझे आने का उस्ताव मिला था तो एलाइड मस्दून यूनियन का है यह आप लोगों की मेहनत का असर है मैं आज के इस शुब असर पर आप लोगों को गनतर्द दिवस की शुब कामनाई देता हूँ मकर संकराती अभी अभी गई है उसकी शुब कामनाई देता हूँ नवर्ष की शुब कामनाई देता हूँ और उस परमपिता परमात्मा से ये दूआ करता हूँ कि आने वाला वर्ष आपके जीवन में मंगल में हो खुश्या लेकर आए आपका परिवार हमेशा खुश रहे मेरी चंद बातों को सुनने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद जैम हराश्टा बारत मता की मज़ा नहीं आया एलाइड मज़ूनियन की ताकत और जोर से होने चाहिए बारत मता की एलाइड मज़ूनियन एलाइड मज़ूनियन धन्यवाद दोस्तो तो श्री गजंदर चौहान जी को आप लोगों ने सुना, बहुत प्रादे चेहरे हैं जिनको आपने हमेशा टीम के पर देखा भी होगा, इसके बाद इसके बाद मैं श्री राजु सुर्वास्तो जी से अन्रोद करता हूं, राजु सुर्वास्तो जी आज हमारे मीटिंग मे करने ज़रूरी है, तो राजु सुर्वास्तो जी से अन्रोद है कि वह आकर हमारे मेंबर्स को कुछ दो सब्द बोले, उन्हें कुछ संदेज दे. राजु सुर्वास्तो जी के लिए पहले जोर्दार तालिया, क्याने की जोर्द नहीं होनी चीए, एक बार जोर्दार तालिया, गजोदर भाईया के लिए, ए भाईया, हैंड मार्क, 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 हैंड म हालो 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 म्यूजिक बंद जब राजु भाई आ जाए तो कुछ नहीं चाहिए बिल्कुल मोदी जी ने राजु श्रिवास्तव जी को स्वच भारत अभियान के लिए अमेजदर बनाया है जोरदार तालिया हालो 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 इकड़े जेवन पनाय का है बहुत लोग आ गए बहुत अच्छा लग रहा है मजाग मजाग में काफी लोग आ गए है मजाग मनी सीरिसली आए है आप एक फोटो ले लो फिरा बेठो लो एक पोस ले लो ये अच्छा लग रहा है ये मेरे खोबड़ी मनी मारना ये क्या है आरे सबको देखने दो बाबाई ये ये किसी ने छोड़ा मेरे उपर बहुत अच्छा लग रहा है काफी टकले लोग भी आए हैं बेड़े भी आए हैं मैं आप सभी का बहुत स्वागत करता हूं जो पी के आएं उनको नमस्कार जो कायर करम के बाद पीएंगे उनको विशेस नमस्कार और जो पीते ही नहीं है उनकी ऐसी क्तैसी ये वाली वैनी इतना चाहस रही है इनकी हसी देखके लेग रहा है इनके पूराने नोट सब बहुत शांदार मैफील है यह हमारे साथी है हमारे भाई है यही हमको परदे तक पहुंचाते हैं इनकी मेहनत से हम लोग आपको चमकते हुए नजर आते हैं टीवी पे या फिल्म में या स्टेज में कैसे भाव बहुत अच्छा लग रहा है क्या गुटका खाएं क्या आच अच्छा नहीं नहीं खाएं जनरल से करें से भगवान आपकी आत्मा को शांती देगे ताली बजाने को मैं बोलने माला नहीं हूं बज इतना समझ लो जो नहीं बजाएगा अगले जनम में घरगर जाके बजाएगा अब इतालिय बजी बराबर तू मोबाइल से मेरी फोटो खीच रहा है कि खुद की देख रहा है एक तो मोबाइल में मालूम नहीं पड़ता है खीच रहे है कि क्या कर रहे है यह आपका बहुत वज़न है लटका हुआ है हाँ हाँ आरे थेंक्यू, थेंक्यू भावव, वावव आरे छोटा सा देखा, छोटा सा बच्च एक तम नरेंदी महुदी लग रहा है आरे कैसे हो, पिया दारू पिया आचा, बसा बसा, ठीकड़े बसा आरे वाज बच्चे यहां के बच्चे बहुत खतरनाक हैं यह हमारी जो एस्टेशन है, एलाइड मजदूर एस्टेशन हमारी अपनी कैसे सरपड़ा हम, के दद्दू, हाई अरे सब लोग इधर रखे हुए, कब से पेठे हैं, सुबे से, चाहर करें, हालो, नास्कार, नास्कार, हाई, हाई, अरे जिना उसकार, जिना उसकार, सो यहां के बच्चे बहुत, बहुत तगड़े हैं, हमारे परिवार के जो भ bipolar है, एक बच्चा मुझे मिला, मुझे बोलता है, आपको टीवी बहुत देखा है, आज जिन्दा पहली पर देखा है, मैं बुला भाई, लाई बोल दो, लाईव, तो वो उसको उतने ही मालूम था भी मैंने पूछा, मैंने बोला, बेटे, आपके पापा क्या करते हैं? बोलता, मालूम नहीं, हम तो जल्दी सो जाते हैं. जो हसे, उसका घर बसे. ये इंबुलेंस अचानक चलती तो नहीं न? उसको पकाड कर रखना भाई. तो एक बार मेरे मार दे मुंडी में. ये कहां जा रहा है? अभी क्रोली जा रहा है. जो हसे, उसका घर बसे. जो हसे, उसका घर बसे. और जिसका घर बसे, फिर पूछो, कभी हसे? अरे, प्यार करना है तो निर्मा पावडर वाली से करो. प्यार करना है तो निर्मा पाउडर वाली से करो क्योंकि यह कहती है पहले इस्तेमाल करो फिर विश्वास करो ऐसी इसी बाते हो रही है बताओ देश में ऐसी बाते हो रही है यही चल रहा है बाओ गिरना नहीं उदर है मेरे उपर आएगा तू बोल रहा थे तेरे बोलने से कि रहा है तो मैं अपने नाम रसीद नहीं फड़वाना चाहता यह विज्यापन है बीच में आते रहेंगे अरे कासा काई कासा थे बार पिशाप करने गहते नहीं नहीं बिल्कुई वो तो सब को जाना पड़ता है हो ऐसा कुछ नहीं बहुत नेचर कॉल है कुछ लोग बोलते हैं कुछ लोग नहीं बोलते हैं सो मैं सिर्फ पिशले साल नहीं आ पाये था लेकिन दद्दू ने साहिला ने हमारी जितने भी हमारे बड़े बैठे हैं यह जब भी मुझे याद करते हैं मैं हाजिर हो जाता हूं और मेरा एक ही धे है मेरा एकज लक्ष आहे जिदर मीटिंग अंभीर हो जाए जिदर भाशन लंबे हो जाए उदर जाके हसा हो बस यही ड्यूटी में लेके चला हूं एक बहुत जोरदार तालिया अपने लिए बजाईए सोयम के लिए और जोरदार मालूम पढ़ना चाहिए किसका कारकरम है अरे यह फिल्म फेर स्क्रीन एवाड फलाना एवाड घंटा एवाड यह कुछ नहीं है यह कारकरम नंबर वन आहे यह है तब सारे वाड है है न भाव जोरदार तालिया आज बहुत बड़ा दिन है राष्टी पर्व है होली, दिवाली, इद, बकरीद सबसे बढ़कर है 26 जनवरी और 15 अगस्त तो बहुत महिरबानी कि आप लोगों ने मुझे याद किया आज एक दिन और है एक चीज मनाना आप लोग भूल गए सब लोग भूल गए आज सलवार दिवस है सलवार दिवस मंजे आजी के दिन याद करो आप लोग आजी के दिन दिल्ली में राम लीला मैदान में बाबा राम देओ महिला के सलवार कूत के भागे थे तब से आज के दिन मनाये जाता है एक लड़की ने अपने जीजाजी से का जीजाजी जीजाजी पास हो गई हूँ मिठाई खिलाईए वो ले खिला देंगे खिला देंगे पहले और पास हो जाओ मैं मुंबई की लोकल ट्रेन को भी पढाम करता हूँ आज चाहे सचिन तंडुलकर हो जावे हमिताब बच्चन हो जावे अंबानी हो जावे लेकिन लोकल ट्रेन में तो घूमना ही पड़ता है मुझे लगता हमारे पहुने आगे है रामभाव उनके आता ही घवरना नहीं वैठेंगे उनको हसाएंगे पहले यह देखो टेंशन में आगए रामभाव बहुत ही यारों के यार है और हमेशा कोई अगर मित्र कश्ट में है तकलीफ में है तो यह हमारा दबंग यूआ नेता हमेशा तयार रहता है मदद के लिए और इसे जोरदार थालिया पता नहीं अभी न बजाओ सुन नहीं रहे मेरे डालोग फालतु में जा रहे उनको आने दो मैं वापस रिपीट करूँगा सब्सक्राइब करेंगे अपने राम साब का बजा बजा पहली वाली के रियरसल थी जोरदार तालियों के साथ स्वागत कीजिए राम कदम जी आ गए है जोरदार तालिया राम कदम जी हमारे बीच तालिया बस्ती रहनी चाहिए जी आ पहला है जी दो आपक्राइब करूँगा जी आपक्राइब करूँगा जी आपक्राइब करूँगा जोड़ार दालियों के साथ स्वागत आप हो तो फिर समका मार्केट डाउन है कैसे हो यार बरबर रामभाव को एक बहुत जाड़ा सा हार पहना जा रहा है यह हमारी यूनियन ने बहुत अच्छा इस बार खर्चा किया है हासट और यह है है यह हम जादधी आप है यहादी आप है है यह जो टो प्रचा इस अच्छा इस सब्सक्राइब यह जो प्रचा इस जाड़ा यह जो भंगत राम कदम जी का स्वागत करते हुए डाशिंग आमदार राम कदम जी का स्वागत करते हुए गंगेश्वर शिर्वास्तर जी और सल्मान स्यद हमारे पेटा विशेशत जो है वो उनको पगड़ी बान रहे है और सेल्व थे गनार जी का स्वागत करते हुए झाम जी कि आरे ụे dos गले खाने हमारे वो उनको ल cassान हो है कि करते हुए त 되어 है राम सर के बारे में कुछ भी कहना जो है वो बहुत ही कम है आपके पास जो ये जो पत्रिका दी गई है उसमें बहुत डिटेल दी गई है कि उनके ऑफिस से उनके अपनी जेब से मैं गुजारिश करूंगा सब लोग जो उपर स्टेज पर है वो ठोड़ा हट जाए पबलिक ज जाती है कि थोड़ा गुजारिश फॉटोग्राफ से की वो तौदा शाइड में हो जाए थोड़ा साइड में रहें राम सर के सामने मत रहें ज़रो थोड़ा हट जाएं बीच में से तोड़ा साइड हो जाएं प्रीज आगे से हैमर ग्रुप से रिक्वेस्ट है कि थोड़ा बीच में से जगा बना दीजिए बहुत अच्छे बहुत अच्छे जोरदार एक बार फिर फोटोग्राफर से रिक्वेस्ट है हाठ जोड़गे विन्ती है कि वो बीच में इसे थोड़ी जगा बीच में तोड़ी जगा छोड़ दें बीच में तोड़ी जगा चोड़ दें बियन तिवारी जी शिरी राम कदम जी का समान करते हुए बहुत बहुत स्वागत अपने कीमती वक्त में से राम सर जो है वो आप सभी के लिए हर वर्ष आते हैं हमारा सोभागय है हमारी एस्वागय है आप लोग देख सकते हैं कि हर जगा पैंफलेट लगे हुए है उनके उपर कमिट किया हुआ है कि अगर कोई बिमार है कोई भी मेंबर बिमार है तो वो बे जिजख उनके पास जा सकता है किसी को कुछ और दिक्कत है फाइनेंशली या कुछ भी प्रॉब्लम है वो राम सर के पास सीधा अपनी कंप्लेंड लेके जा सकता है एस्वाग ए एक वह इस एस्वाग है वह इस मैडम टीना गई और मैम साहिला चड़ा जी उनके पास वक्त का थोड़ा कमी है वो दो शब्द के लिए हम चाहेंगे कि वो वो हमेशा हमारे एस्जेशन को आशिरवाद देने के लिए हमारी एस्जेशन को अपना वक्त देते हैं हमेशा हर वर्ष हमारे साथ होते हैं बहुत बहुत धन्यवाद मैं हम आप लोगोंगा आप लोग अपने इतने बिजी वक्त में से गृरीनिंग एवरीबारी मैं एक छोटा से किसा सुनाँगी विकास वक्त बहुत कम है मैं जानती हूँ मुझे किसी ने बोला कि ये मजदूर है मैंने उन से पूछा आपको क्या लगता है मैं क्या हूँ मैं अभी प्रोडूसर की मजदूरी हूँ आज कोई फर्क नहीं हमारे आपस में आप भी काम कर रहे हैं हम भी काम कर रहे हैं काम का एक तरीका लग है एक फील्ड लग है आपको अपने काम बे महरत हासल है हमें अपने काम बे महरत हासल है तैंक यू वेरी मच जैहें हिंद तैंक यू तीना जी का सम्मान करते हुए हमारे गंगेश्वर शिरिवास्ताव जी कमरुदीन सर शर्फुदीन सर और शुक्ला जी तीना गई जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद आप हमेशा आती हैं हमारा समान बढाती है साहिला चड़ा जी मैं साहिला चड़ा जी से निवेदन करूँगा कि वो हमारी एस्सेशन के लिए हमारे मेंबर्स के लिए दो शब्द कहें साहिला जी सबसे पहले तो गंत तंत्र दिवस की बहुत बहुत शुब कामना है और फिल्म स्टुडियो सेटिंग अनलाइट मजदूर यूनियन ये यूनियन है जिसमें मैं ये नहीं कहूंगी कि मैं नहीं हिस्सा हूँ क्योंकि मैं हमेशा ते दिल से इसका हिस्सा हूँ रहोंगी और जब तक मरते दम तक यहीं पे रहोंगी मेरी पैदाश इस इंडस्ट्री में हुई थी मेरे फादर फिल्म से जुड़े वे थे मेरे मेरा पूरा खांदान इस इंडस्ट्री में है मैं कभी कहती नहीं हूँ क्योंकि मैं 10 साल के उमर से खुद अपने आप उपर आई हूँ लेकिन मेरा परिवार इस इंडास्ट्री का है, मैं देवनन की नीज भी हूँ, मैं सुनील दत के परिवार से शादी के बाद मैं वहाँ पर भी जुड़ी हूँ और संजू सलमान सब मेरे पसल दोस्त भी है, ले संजू दादा है, संजू शिवासर जी है, और सबसे बड़ी बात है, राम कदम जी, पहले मितुंदा थे, अब राम कदम जी, और मेरे लिए तो दोनों बहुत ही, तीनों मिलके, इतने अच्छा काम ये लोग कर रहे हैं, आप सब के लिए, तो मैं हमेशा कहते हूँ के मेरी कि जब जब जड़त है, मैं हमेशा खड़ी रहyin locate को, मैं ज़रत है, मैं हमेशा कढ़ी रहोंगी, और हमेशा रहूंगी, लोग कहते हैं जैसे राजुशिवासर जी ने कहाँ, बहुत लोगों ने कहां कि सबसे बड़ा तेवार, सबसे बड़ा हिनु-मुस्लिम का होता है, या दिवाली हो या इद हो या जो भी हो लेकिन पंद्रा अगस और 26 जानुरी और एक दिवस और है जो लोग बूल जाते हैं मजदूर दिवस फर्स्ट में पहली में वो हमारा दिवस है और वो दिन भी हमें याद रखना है तो ये तीन दिन है जिसमें कोई मजब निये जिसम और वो जब जब आपको हमारी ज़रत पड़ेगी कोई भी अच्छे काम के लिए जाके मैं सिंटा में भी जुड़ी वी हो लेकिन इंडिविजली बोल रही हो कि अकेले मैं आपके साथ खड़ी रहने की इतनी हिमत रखती हो कि जब जब आपने बुलाएं मैं रहूंगी और मरते दम तक सबके साथ में रहूंगी क्योंकि ये मेरा परिवार है मैंने आज ये सोचा कि मैं राम जी के पहले राम कदम जी से पहले मैं बोलूगी क्योंकि एक बार उनके हाथ में माईक चली गई तो मुझे मौका नहीं मिलेगा बोलने का मैंने का आपके लीडर है वो तो मैंने का आप मैं पहले बोलूगी लेकिन दूसरों की तरह बोलने के बाद सत्कार के बाद जाओंगे नहीं क्योंकि मुझे उन्हें सुनना है और इसलिए मैं पहले आई हूँ लेकिन मैं रुकूंगी मैं जाओंगे नहीं और आप सबको मैं इतनी इतनी शुपकामनाय देती हूँ कि 2016 काफी बुरा मेरे लिए परसनली भी ला रहा है और काफी लोगों के लिए भी बुरा रहा है तो मैं यही दुआ करती हूँ कि यह साल हम सबके लिए बहुत अच्छा जाए सबके परिवारों में बहुत सारा सुख हो बहुत सारी अच्छे अची चीजे हो खुशिया मिले और आप सब स्वस्त रहे जो सबसे जरूरी है और बहुत बहुत तरकी करें बहुत सारा काम मिले और जहांके मोदी जी ने बहुत सारा पैसो का भी वो किया लेकिन मैं कहती आपके घरो में बहुत सारा पैसा रहे और पैसा आए So God bless you. सबको बहुत बहुत जोटो को मैं आशरवार देती हूँ बड़ो का मैं आशरवार लेती हूँ और प्रणाम बोलती हूँ And बहुत बहुत शुक्रिया Thank you God bless you Jain Jain Maharashtra And all the best Thank you Sahila ji बहुत बहुत धन्यवाद साहिला जी का सम्मान करते हुए हमारे जनरल सेकरेटरी गंगेश्वर श्रिवास्तर जी साहिला जी और टीना गई जी बिना नागा हर साल जो है हमारे कारेक्रम में हिस्सा लेती हैं बहुत बहुत धन्यवाद बहुत और भी कामों के होने के बावजूद साहिला जी हर साल आती है और यहाँ पर मेंबर्स को एस्टिशेशन को अपना अशिरवाद देती है बेसो अनुता नाइक जी मराठी फिल्मिश्टी से रिलेटेड है और एक्टिश भी है हमें आशिरवाद देरे के लिए आई है और हम हमारी मेंबर्स की तरफ से उन्हें बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं और उन्हें अभार बेक्त करते हैं अगर दो सब्द बोलें तो हम जरूर सुनेंगे सर्वर मजदूर माज़ा सर्व मजदूर मित्रांसा में भी ते स्वागत करते स्टेजवार उपस्थित सर्व मान्यवरांसा भी ते स्वागत करते आपन मला बोलो जलत ते जो मान सन्मान करता हाथ तैचा बदल में आपनी अत्यन्त आभारी आए और तुम्चे शिवाई आमी पिच्चर बनाऊ शकत नहीं है ते उड़त सकत्या है तुम्चे लाइट खान्देवर घेवन जे फिरता जे वजन घेता ते आमी फक्तो ओडरस देतो आक्शन बाकी काईच नहीं पड़ सगा काम करना रे तुम्चे अस्ता मागे अड़ तुम्चे शिवाई आमी कमीचे आम चात समझा तुम्चे दन्यवाद अपड़ बोलो दन्यवाद दन्यवाद कि रामकदम जी से कि वह हमारे मेंबर्स को आशिरबाद दें हालो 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 पहला असोग भाई कुछ दोस्त दो लेंगे चंदू भाई बोलेंगे उसके बाद हमारे चेर्मेंट साब आपको समभूदित करेंगे बारत माता की दोस्तो मेरी पहचान इस इंडस्ट्री में इस फिल्म इंडस्ट्री में बहुत सालों से मैं आप सबके बीच कारियरत हूँ प्रोडक्शन एसिस्टेंट से लेके एक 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 सुपर्वाइजिंग प्रोडूसर तक का सफर मैंने इस इंडस्ट्री में आप सबके बीच में तए किया है मुझे आज भी आद है वो दिन जब तीन साल पहले मैंने बहुत ही करीबी मित्र, मैंने सहकारी, माननिया, दीपक चौधरी जी इनका मुझे एक समय कौर आया कि विजे भाई, हमारे बड़े भाई, संजु श्रिवास्तव जी हमसे मिलना चाहते थे और ये इनका बहुत ही बड़ा विचार था और ये मेरा सौबाग्या था कि मैं संजु भाई को उस फिल्मिस्तान के स्टूडियो नमबर त्री में मिला था जोरदार तालिया उस मुलाकात के लिए उस मुलाकात का ये नतीजा है कि आज हमारे इस इंडस्ट्री को मेरे बड़े भाई डैशिंग विदायक रामकदम जी हम सब को मिले हैं ये भगवान का अशुवाद है जोरदार खड़े होकर हम रामकदम जी का स्वागत करेंगे जोरदार सच्चे दिल से सच्चे दिल से ये तालिया रुकनी नहीं चाहिए भाईयो बहुत बहुत शुक्रिया संजु भाई मैं बहुत ही ते दिल से आपका शुकर घुजार मानता हो जैन जै महारे अश्रा वंड़े दन्यवाद पालकर जी से अनुरोध है कि वो भी दो शब्द हमारी असोशेशन के लिए कहें चांदर का अंसर व्यास्पिट पर उपस्तीत फ्लीम एलाइड एंड मजदू रियन के चेर्मेन कैशिंग आमदार राम कदम साब जी इस रियन के चनरल सेक्रेडरी संजु स्रीवास्तो जी दद्दू जी बहुति प्रसाज जी राकेश जी और इस पूरी टीम को मैं सलाम करता हूँ अगर ये टीम नहीं होती तो इतनी बड़ी एकता नहीं होती और मुझे लगता है कि इस मजदूर भाईयों के लिए बहुति आमदार राम कदम साब ने पूरी बंबय में हिंदू मजदूर किसान एकता पंचायत उसके कम से कम पचीस हजार सबासद है अपने इस लाइड इनियन के 42,000 सबासद है डैशिग आमदार राम कदम साब की खुद डैशिग आमदार राम कदम इनियन है इस तरह से आमदार राम कदम साब एक लाग कामकारों का प्रतिली जेत्व करते हैं और उनके लिए दिन रात काम करते हैं मुझे लगता है अगर बंबे में कामकारों का कोई नेता है तो अमधार राम कदम है और इस मजदूर भाई Springs इस इमियन में एक हात्षा हुआ भी और इस हात्षे के लिए राम कदम साहब ने संजे लिला बंसाली से खुद बात की हमारा एक मजदूर वह काम करते करते गिर गया और उसकी मौत हो गई लेकिन उस मौत के बाद तुलंथ हमारे यूनियन ने राम कदम साहब ने खुद संजे लिला बंसाली से बात की संजु भाई तुरंट वाँ पे गए हमारे अशोक भाई वाँ पे गए और उस मजदूर को उस संज़लिला बंसाली से 20 लाख रूपया दिलाया और हमारे union की तरफ से 2 लाख रूपया दिलाया, इस तरह से 23 लाख रूपया इस मजदूर भाईयों को मिला मुझे लगता है आज तक ये इंडिस्ट्री में पहला कदम था वो हमारे union की होज़े से हुआ है मुझे ये लगता है और उनके बच्चों की पड़ाई की जिम्मेदारी आमदार राम कदम साब ने लिए मुझे लगता है कि इस तरह का काम अगर कोई करते है तो हमारे अमदार राम कदम साब करते है और इस कामगारों का नेते के लिए संजु भाई अशोक भाई ये पूरी टीम हमेशा उनके साथ में रहती है और हमारे लाश्ट टाइम भी हमारे यूनियन पर कुछ संकट आया था कुछ लोग संजु भाई पर आरोप कर रहे थे लेकिन उनकी ताकत क्या थी यह उनको पता चला उन्हेंने इस यूनियन के खिलाब एक मोर्चा निकाला था लेकिन भाईयों मुझे बताने में बड़े फक्र होती है खाली उस मोर्चा में 25 लोग आये थे और उन्होंने पुलिस शेशर में कहा था हमारे एलाइड और सेटिंग यूनियन के कम से कम 5000 लोग मोर्चा में सामिल होंगे पुलिस वाले भी हसने लगे कि इस तरीके से अगर गलत काम करते है तो संजु भाई को मैं बदा ही देता हूँ कि इस तरह का उन्होंने अपने उन्होंने पहले ही बना रामकदम साब इस मोर्चा में केवल पच्छा से सौ लोग आएंगे और मुझे लगता है संजु मैंने पच्छा से सो लोग बोले थे लेकिन उस मोर्चा में सिर्फ पच्छीस लोग आए और मुझे लगता है कि हमारे एकता की जूट है और एकता की तरह से आज आब रामकदम भाई के साथ कड़े हो संजु भाई के साथ कड़े हो और इसकी वज़े से आज उन्यन का इतना नाम हुआ है मुझे लगता है इस वार्षिक समालों में आए हुए सभी भाईयों बेनकों में बदाई देता हूँ आज पजाक सुताक दिन की भी बदाई देता हूँ और मेरे दो शब समाप करता हूँ जैन जैन आराश्ट जी पी सिंग जो हमारे आती थी है पाल घर से वो हमारे गणमने अती थी आये है उनको वक्त की कमी के कारण प्रस्थान करेंगे वो जिला अध्यक्ष है उत्तर भारतिय मोर्चा पाल घर से जी पी सिंग उनको सम्मानित करेंगे राम जतन गुपता जी और गंगेश्वर शिरिवास्तर जी जी पी सिंग जी को वक्त की कमी के कारण जी पी सिंग जी जी लाध्यक्ष राम जतन गुपता जी और गंगेश्वर शिरिवास्तर जी उनका सम्मान करते हुए जी पी सिंग जी जी रेखे लिए जोड़े जी रेखे जिए डी करेंगेश्यक्तर जी जी रेखे लोग सब्हों करेंगे जी नीच्वक्तर जीए जी पी सिंग सर का बहुत-बहुत धन्यवाद आने के लिए मेरे पास ये लिस्ट है जो शायद बताते बताते बहुत वक्त लग जाएगा कि आमदार हमारे डैशिंग आमदार राम कदम जी मैं विजे पुरानिक जी से रिक्वेस्ट करूँगा नोट करूँगा कि वो मंच पर आएं और एसोशेशन के लिए दूर शब्त कहें विजे पुरानिक जी मैं बजा रहा था कि मंच पर उपस्तित मंच पर उपस्तित बैशिंग दायवान आमदार किसी कारकरता की बच्ची है जिसकी भी हो अलिशा नाम है इसका जिसकी भी हो मंच पर आके ले जाए मंच पर उपस्तित बैशिंग दायवान विदायक रामकदम जी यूनियन के महासाची संजु जी रामकदम मित्र मंडल के अध्यक्ष संद्रकान मालकर जी हमारे बड़े भाई श्री अर्शोग भाई जी और मंच पर उपस्तित सभी गंडमाने वक्ति और मेरे प्रिया मज़़ूर भाई हो आप सभी का मैं विदायक रामकदम परिवार में आर्धिक सौगत करता हूं विदायक जैसे अभी मालकर जी ने कहा कि आमदार रामकदम जी की जो यूनियन है उस यूनिन में एक लाग से अधिक सदस्य हैं उन एक लाग सदस्य के परिवार में आप भी जुड़े हुए हो और विदायक जी जो समाज के अच्छे काम कर रहे हैं वो थोड़ा आप से मैं शेयर करना चाता हूं अभी तक विदायक जी ने करीब दो लाख लोगों की विवित प्रकार की यात्रा जिसमें कासी सेडी अजमेर एक वीरा ऐसी विवित यात्राएं करा चुके हैं विदायक रामकदम जी करीबान अभी तक 22,000 से अधिक लोगों के विवित आपरेशन करा चुके हैं जिसमें अपनी एलाइड मजदूर यूनियन के भी कई सदेशों के बड़े बड़े आपरेशन मुफ्त में विदायक जी ने किये हैं उसी ब्रकार निराधार मातापिता जिनके कोई भी पूछने वाला निया पडोसियों ने खाना खिलाया तो खाएंगे नहीं खिलाया तो भुके सो जाएंगे ऐसे निराधार करीब 2700 मातापिताओं के सहवन कुमार पुत्र रामकदम जी हैं जिनको महिने का पूरा रासन विदायक रामकदम जी की तरफ से जाता है इसी ब्रकार समाज के अन्यकारों में भी विदायक जी जुड़े हुए है और हमें गर्व के साथ कहने को है कि विदायक जी महाराष्ट के भार्स्ती जन्ता पाठी महाराष्ट इकाई के प्रवक्ता इस नाते आपको रोज टीवी में दिख्ते होंगे और महाराष्ट में बिजेबी का पक्ष रखते हुए दिखते हैं हर समय विदाएक जी का जो सामाजिक कारे हैं सामाजिक दाईत हैं वो दाईत हो समाज को बढ़ाना समाज को आगे लेना समाज की बुराईयों को दूर करना उसमें प्रास करते रहते हैं उसी प्रकार विदायक जी हिंद मज़ूर किसान पंचायत भारत की बड़ी यूनियन के महाराश्ट रिकाई के अध्यक्ष भी हैं और यूनियन का वीवी प्रकार से मज़ूरों की मदद भी करते रहते हैं दूर ट चीने हिस्ट प्रकार अपने मज़ूर एलाइज मज़ूर यूनियन हैं उसी प्रकार फिल्म यूनियन में फिल्म इंडिस्ट्री में अंडूय जो लोग हैं उनके लिए वी विदायक जीने एलाइंस मज़ूर यूनियन I flowers दो एसी स्तापना किये जो अबि तक फिल्म इंडिस्ट्री में जो अभी तक जिसकी यूनियन बन नहीं पाई थी ऐसे कई दाटक रहे गए थे उनको भी विदायक जी ने भी यूनियन में जोड़ के उनके वेलफेर के बारे में फ्रास करना शुरू किया है इसलिए मैं आपको एक बार फिर धन्यवाद करता हूँ कि आप लोगों ने विदायक राम गत्म जी को समर्थन दिया और विदायक जी को अपना चैर्मेन बनाया है उसके लिए आपको एक एक बार फिर से धन्यवाद जैन जैमारस्ट वंदे मात्रम धन्यवाद राम सर के बारे में इतनी सारी चीजें हैं कि अगर हम उनका उलेक करना शुरू करें तो पूरी राज जो है वो कम पढ़ जाएगी इसी के साथ रादेशाम दिवेदी जी जो है प्रेजिडेंट राश्ट्री है सद्विचार मंच उनको जाना है उनका सम्मान करते हुए गंगेश्वर श्रिवास्तफ जी हमारे जनल सेकेटरी रादेशाम दिवेदी जो की प्रेजिडेंट है राश्ट्री है सद्विचार मंच से उनको सम्मानित कर रहे हैं एसोसेशन की तरफ से हमें बुलाना चाहूंगा निडर जौन पुरी जो हमडी है और राश्ट्री कभी है उनसे अवोध है कि वो यहां पर आके दो शब्द कहें निडर जौन पुरी निडर जौन पुरी जी राश्ट्री कभी है समय की थोड़ी हमारे पास कमी है तो सभी गैस से अनुरूध है कि वो संक्षेप में अपनी बात कहें निडर जौन पुरी जी अगे बच्ची का नाम अलिशा है अपने पापा के साथ थी लेकिन उसे भूल गई है बिचड़ गई है और मंच पर है मैं उनसे रिक्वेश्ट करता हूँ कि आप जहां कहीं भी हो अपनी बच्ची को आकर अपने साथ ले ले बच्ची बहुत प्यारी है बच्ची बहुत अच्छी है धन्यवाद बाप और बच्चे दोरों मिल गए है बहुत धन्यवाद हैलो सबसे पहले आज के इस समारो के अध्यक्ष्टा कर रहे समारो के सिर्माओर हमारे बीच में पधारे एक युगपुरुस स्रीमान आदल्ली रामकदन जी को पड़ाम करते हुए मैं चार पंक्तियां आपके लिए कहता हूँ कि कुछ लोग कुछ लोग ही तो ऐसी तस्वीर होते है जिने देखने को राइने अधीर होते है मुबारक बाद मिलता है सभी को जन्म लेने पर मगर कुछ ऐसे लोग ही इस देश की तकदीर होते है तो देश की तकदीर के नाम से जोरदार तालियों से आख स्वागत करें और बहुत खुशी हुई है अने के बाद मैं यूपी से चलके आया हूँ मजदूर और किशान का बेटा हूँ मजदूर और किशान के दर्द को जानता हूँ बधाई देता हूँ इलाइट मजदूर यूनियन का दर्द लगे जो पीनों में संजु जी को धन्यबाद जो मस्त हैं इसे जीने में बहुत बहुत धन्यबाद संजु जी आज चुकि एक राष्टी पर्व है आईए देश बाशियों के नाम चार पंक्तियां मैं दे रहा हूँ कि हाई आद्मी भले हाई आद्मी भले मगर इंसान नहीं है और उसको किसी भी धर्व में अस्ठान नहीं है ओ सिक हिंदू या मुसल्मान नहीं है जिसकी नजर में मुल्क का सम्मान नहीं है अभी अभी मंज़ पर हमने देखा एक स्रिवास्तो जी आये थे जो हमों को हसा रहे थे चैनलों पर लोग देखते हैं मैं इस फिल्मी दुनिया में इल्मी दुनिया से चल के आया हूँ और वहां की सोधी मिट्टी को अपने साथ लाया हूँ बला अच्छा लगा उन्हों ने कहा प्यार महबत की बात कही तो मैं श्रिवास्तो जी को बहुत बहुत धन्यबाद देता हूँ अगर हमारे लोग बधाई के पात्र है तो राजी श्रीवास्तो जी बधाई के महाँ पात्र है और आईए अब मैं चलता हूँ वहाँ मैं हाया तो राजी श्रिवास्तो जी का एक दोस्था लें उमर का ललका कहा यह बताईए दादा प्यार पर्मानिंध हमारा नहीं हो पा रहा है मैं इतने दिनों से बंबई में हूँ हमने कहा बेटा मैं गाउं से एक नुस्खा ले आया हूँ सुनो ध्यान से कि पहले प्यार में आखों से एक्सीडेंट होता है और फिर धीरे धीरे जाके दिल का एगरीमेंट होता है अगर तुम पेनिका के भाईयों से लात खा जाओ निगरतब जा के देखों प्यार पर्मानिंट होता है तो पर्मानिंट प्यार हमने देखा ऐसे होती है लेकिन नहीं मित्रों यह हमारा देश है हम एक हिंदोस्तान अपने तिरंगे के नाम आप लोग सामने बहुत कम समय में भीत सुनने जा रहा हूँ दुश्मन को भी चालेंग देते हुए इस बात को कहने जा रहा हूँ आप लोग ध्यान से देखा है कि जब तक सूरज चंद रहेगा दरतीय और असमान नहीं जुकाए नहीं जुकेगा अपना हिंदोस्तान तिरंगा लहरेगा तिरंगा लहरेगा माधव के हैं चक्रशुदर्शन गंड्यू के टंकार है हम राणा के भाला भी हम है शिवा के भी तलवार है हम हैं सुभाश की शान हमी और शेखर के अर्मान है हम राजगुरु सुखदेव भगसिंग के समझो बलिदान है हम आए जो तैमूरो नादिर लेकर भागे जान नहीं जुका है नहीं जुकेगा अपना हिंदुस्ताम तिरंगा लहरेगा तिरंगा लहरेगा एक मिट काउर समय लेंगे सरहद पर कल्यान चाहते हो तो मेरी बास सुनो रावल पिंडी कदमों में होगा फिर रातोरा सुनो रहो वहीं तक जहां तवक की हिस्सा मिला तुमारा है और काश्मीर पर नजर उठी तो पूरा पाख हमारा है भूल गया क्या तुम हमेद की हिम्मत पाकिस्तान नहीं जुका है नहीं जुकेगा अपना हिंदोस्तान तिरंगा लहरेगा तिरंगा लहरेगा तिरंगा लहरेगा तिरंगा लहरेगा धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद, नेडर जॉन पुरी जी बहुत बहुत धन्यवाद, जोर्दार तालियां, इसके साथ जगदीश आमिन जी का सम्मान करते हुए अब मैं हमारे चेर्मेन सर से गुजारिश करूँगा, कि वो दो शब जो है आशिरवाद के रूप में अपनी एस्सेशेशन को कहें, चेर्मेन सर, दो मट पहले भगोती जी कुछ बोलना चाते है, प्ली सुनिये दोस्तों, अभी कारिकरण के हिसाब से काम है, आपको देखने मिलेगा, हमारे मानी चेर्मेन स्री राम कदम जी आपके लिए संदेश देंगे, और उनके संदेश के बाद हमारे पास जो एम्बूलेंस खड़ी है, हमारे मानी चेर्मेन के हाथ रोगाटन होगा, लेकिन उसके पहले, मैं भगवती प्रशाश शुकला, आपकी यूनियन का चेर्मेन खजिनदार और सेवक, दो फेर का समयाब का लूँगा, बहुत से वरकर को, हमारे बहुत से मेंबर को यह शिकायत रहती है, कि एकाउंट्स क्यों नहीं बताए जाते हैं मीटिम में, दोस्तों एकाउंट्स का मतलब क्या होता है, तो इतना समय लगेगा कि शायद आप भी जेल नहीं पाएंगे, और और आप भी साइद कान खूड़ा रखे रही सुन पाएंगे इसके लिए मैं मेरी हैसिय से आईसी बेवस्था किया हूँ दोस्तों माने चेर्मेन महोदे की पर्मिशन से मैं ये गुश्णा करता हूँ कि आप सभी मेंबर के लिए हमारे आडिटर की चार्ज सीट जो बैले सीट हैं 255 की बैले सीट हमारी आ गई है जो कि आडिटर से प्रूफ है हम अपने आफिस में रखे गे बड़ा से मतलब यह होता है कि जो हमारे रेगुलर मेंबर होता है हम उसको ही इस बात का अधिकार देते हैं कि हर एक बातों का हर एक सव perm Siiba Bena q tomorrow can get the application करेगा कि हमें एकाउन्स आप्लिकेशन करें काए अगर हुं तो हम इसको डेट करें वह सकता है बहुंव सारे बेंबर अप्रिकेशन करें तो IIT टाइम उसी टाइम हम उसको समय ना दे पाएं इसके लिए हम उसको समय देंगे नहीं परना टाइम में आ जाओ आप एकाउंट की कॉपी रखी है जो आडिटर से अप्रूब्ड है आप उसको देख सकते हैं चेक कर सकते हैं उसमें अगर आपको कोई भी सवाल है कोई प यह को जह को घरस कर सकता हूँ यह कि जैसा कि आपको हमने बताया हमारा परिवार आए मह光 बहुत भाग गया है वह से काउंट का काम भी बहुत भाग गया है इससलिए आपस Bye अरव सब्सक्राइबया किया उसके आप इसाफ़ से आप आफिस में आके अप्री केर दे दे अग में शायद आपके उम्मीदों में कुछ थोड़ा सा बदला उला दिया है तन्यवाद दोस्तों अब इसके बाद हमारे मानने चेर्में श्री राम कदम जी आपको संदेज देंगे और आप सभी द्यान से सुनेंगे उसके बाद और भी कारिक्रम है वो आपको बताते रहेंगे स्री राम कदम जी से आप सुनिये मंचमर विराजमान मेरे भगल में बैठे वे बियन तिवारी जी प्रकाश उपाद्ध है टीपी अगरवाल जी जोनों ने बहुत प्यारे शब्दों में अभे अभी कथन किया वो भगवती जी राकेश मोरिया राजुश रिवास्तो जी दिनेश चतुरवेदी दीपक चोदरी इमतियाज हुसेंसा जगदी शान्ना पंकच पाटील मेरे पारिवारिक संबन जिन से है वो साहिली चड़ा जी मेरे बाल सखा चंद्रगांद मालकर अशोक दुबे विजय पुरानिक जिन्नोंने मेरी मुलाकात सन्यू से कराई वो मेरे बाल सखा विजय कड़स कर अपने यूनियन के वरिष्ट पदाधिकारी नाम तो बहुत है लगबग दिखता है मंच में लगबग 200-300 लोग बेठे हुए है किसी का अगर रहे गया हो तो क्षमा चाहता हूँ अब बैटिंग शुरू करूं हाया ना है मराठीद बूलू का हिंदी है हां मैं तो मन मना क्या है हूँ कि करणा में बात करने का है कि मेंबर चाहते हैं कि मराठी और हिंदी दोनों में संदेज देंगे तो बहुत अच्छा लगएगा कनडा में बोलते से मैं बीच में अठका तो हमारी दोस्स से पूछ लूँगा साहिला जी से वो बता देगी भगवती जी ने कहा था कि बीच में थोड़ी से कुछ लाए ने मराठी में बोलो थोड़ा सा मराठी थोड़ा सा हिंदी ऐसा बूलेंगे आज मैं कोई बड़ी लंबे भाषन के मुद्रा में नहीं हूँ भाषन के प्रारम में केवल इतना ही कहूंगा अगले वर्ष फिर अपना कारेक्रम 26 जन्वरी को होगा और उस कारेक्रम में मेरा प्रयास होगा कि महराश के मुख्यमंत्री उस कारेक्रम में प्रमुक अथिति की रूप में आए और जो मेरा मजदूर भाई हाथ में हतोड़ा लेकर के किसी फिल्म का सेड बनाता है मिरा मजदूर भाई हाथ में केट्ली लेकर किसी आर्टिस्ट को उस सेट पर, चाय पिलाता है मेरा मजदूर भाई वहाँ पर लाइटमन का काम करता है मेरा प्रयास होगा यूनियन का चेर्में के नाते कि महराज के मुक्हमंत्री मेरे मजदूरों की पार यहां आकर के थप-थपा है भगवती जी ने कहा कि अकाउंट कोई भी आकर के देख सकता है 100% कोई भी आकर देख सकता है सिवा करके दिखाओ मैं लीगल मेंबर हूँ तुमको अपने कारियाले में पूरा अकाउंट देखने को मिलेगा ऐसा होगा नहीं गलती से आगे पीछे हो गया घाटको पर में मेरा कारियाले महां बेटता हूँ आर्सिटी मॉल के पीछे कभी भी संडे की दिन आओ विश्वास के साथ बताता हूँ जो लीगर मेंबर है उस मेंबर को जब भी चाहे अपने यूनियन के कारियाले में आए और कारियाले में आकर के अकाउंट देखें और अकाउंट देखने के बाद दो-चार कुत्ते भोग रहे हैं उन कुत्तों से जाकर के कह दें कि कुत्तों के दाडने से शेर डरा नहीं करता ये उनको बता दे मेरे नाम के आगे डैशिंग जुड़ा है उसकी कहानी अगर उनके समझ में नहीं आती तो उनको कहानी समझाने की आवशकता भविश्य में लगी तो जरूर उनको बताऊंगा उनको लगता होगा कि राम कदम ने पार्टी बदल गई थोड़ा राम कदम शान्त हो गया बाई सब प्रणाम तो उनको बता दो राम कदम ने पार्टी बदली है दिमाग नहीं बदला अगर सटका तो धान में रखना किसी के बाप का मैं नहीं हूँ अरे 10-20 लोग भाड़े पे लाकर के वहाँ पे मुर्चा क्या ये क्या हो क्या मैंने तो उसमें 2-4 लोग मेरी भीजेते मैं भी कम थोड़ी हूँ हाइट में के वलकम हूँ बाकी सब सही है मेरा हाइट के मैं मौड़ेल अभी फिल्मी हिरो की तरह तो नहीं है बीच का प्रदेश थोड़ा बढ़ चुका है एक ने कहा कदम साब तुमारा सब ठीक है बीच का प्रदेश थोड़ा बढ़ा हुआ है मैंने कहा भाई साब नीताओ का मध्य प्रदेश हमेशा बढ़ाई होता है बले रामकडम का कद छोटा है पर किसी गरीब पर अन्याए हो तो उच्छर उच्छर करके पीटने को रामकडम आगे पीछे नहीं देखता है क्यूंकि रामकडम जानता है गरीब का हग दिलाना कैसे दिलाए जाता है किसी सेट पर मेरा मजदूर भाई मर गया क्या करना शियराम कदम ने और प्रोडुसर कह रहा था मैं दो लाग दूंगा चार लाग दूंगा मैं पेर में कुन से जूते पेंता हैं उसने का मतलब गदहे उदर आकर के पीटेंगे तिरुको ऐसे पैसे में मेरे मजदू और भाई के परिवार को दे कि उन पैसों से उसके बच्चों की परवरीश हो सके ऐसा अगर राम कदम ने बोला तो अच्छा किया क्या बुरा किया अच्छा किया क्या बुरा किया है इसकी लिए अगर कोई बोलता होगा राम कदम गुंडा है बिंदाद भुलो थराम कदम की आगे जो डैशिंग लागा है डैश कि मतला जटपट कांगरा मतला अ कि जोर से बढ हो हरे बड़े कंजूष भ्वाई जोर से डैशिग मतला अ डाशिंग मतलब जगे पर रिजल्ट और जगे पर रिजल्ट नहीं देता है तो तुम्हारे पास तो हतोडा होता ही है लिदिन भर खिला ठोकते हो एक वह कहा चलाने का बता दूगा मैं तुमको मिलेगा है नहीं मिलेगा रिजल्ट अँगा तो सरी इदर विदार देखो साहिला दीदी यह लोग फिर से मेरे पे एक नई केस कराना चाहते हमारे बाल सका यहाँ पर प्रकाश लगड़ जी भी आये है एक बात ध्यान में रखना मेरा खुद का सपना यह है मैं संजय श्रिवास्ते उजी से बात कर रहा था मेरा अनूज है, मेरा भाई है कि मेरा गए साल में मैंने कहा था कि अपने वरकरों में से जो लोग घर गए किस कारण के वज़े से जो नहीं आ सके उनको विजा करके कल सेट पे बताना घर में बूड़ी मा है, बूड़े पिता है बीवी बिमार है, बच्चा बिमार है डॉक्टर ने कहा दो लाख रुपया खर्च है डॉक्टर ने कहा पांच लाख रुपया खर्च है बीवी के गहने गिर में मत रखना गाओ का खेत मत बेशना खुद का फ्लाट मकान मत बेशना तुम सोचोगे फिर कैसे होगा बिमारी का इलाज अरे खुद की कॉलर टाइट करके हक से रामकरम के पास आना रामकरम तुमारे माबाप को खुद के माबाप समझ करके उनका जो भी मिमारी का काम है करके देगा जो घर गए उनको भी जा करके ये बताओगे बताओगे या नहीं बताओगे बताओगे या नहीं बताओगे बताओगे उस कारण कुछ लोग मुझे दयावान कहते है मेरा प्रयास है कि मेरे मजदूर भाई का बच्चा पढ़ने के लिए एक दिन अमरीका जाए और उसके लिए अपनी यूनियन उसको मदद करें कब तक लेंगे हाथ में थोड़ी हम स्टूडियो सेटिंग का काम करते हैं हम लाइट मन का काम करते हैं पर मैं चाहता हूं कि हमारे बच्चे भविश्य में हिंदुस्तान का सबसे बड़ा प्रोडूसर हिंदुस्तान का सबसे बड़ा एक्टर हिंदुस्तान की सबसे बड़ी अभिनेतरी इस रूप में हमारे यूनियन के मजदूरों के बच्चे भविश्य में बने अच्छी बा इसलिए कोई भी अपने मज़ूर का कोई भी आद्मी बिमार होगा आज का 26 जन्वरी का सूरज ढलने के बाद कल 27 जन्वरी का सूरज जब उगेगा तो अपने यूनियन के आफिस में एक बोर्ड लग जाएगा कि अपने अलाइड मज़ूर यूनियन के किसी भी लेबर को कुछ भी घर पे बिमारी का प्रॉब्लम है उतुष को मेडिकल हिल्प करने वाला डेस कल सुबह से खुलेगा इसी अपने गोरेगाउ के आफिस से और इस डेस की पूरी जिम्मेदारी अपने यूनियन के अशोक रमापती दुबे और विजय कड़सकर दोनों लेंगे मेडिकल डेस की जिम्मेदारी दोनों आगे आजाओ पूर्ण पूर्ण ये अरे तालिया जोर से बजाओ इनके लिए अशोक इदर इदर आँ अब ये दोनों कोई बीमार पड़ गया तो उसका काम करेंगे किसी को ठोकने का रहेगा तो संजु काम करेगा संजु मैं किदर रहे भगवती जी सीदे आदमी है राकेश मूरिया जी भगवान आदमी है दोनों अच्छा काम करेंगे सभी सीदे है बोलने का अर्थ ये था कि जिसको प्यार की भाषा नहीं समझती और जिसको जिस भाषा का अर्थ समझता है उसमें अगर हम अर्थ समझाए तो आप सब मिलकर के बताओ राम कदम सही कह रहा है या गलत कह रहा है है सही कह रहा है गलत कह रहा है प्रेड़े कि अब गए साल में साहिली जी मैंने कहा था कि हम तिवारी साथ के अपने मज़़ूर के लिए एक बनाएंगे बहुत इच्छा थी अपेक्षा थी एक जगा घाट कोवर में देखी एक जगा भंडूप में देखी एक जगा गोरेगाउं में देखी हो नहीं सका पर प्रयास था कि हॉस्पिटल हो नहीं सका पर कम से कम मेडिकल हेल्प का डेस्ट शुरू करूं एम्बुलेंस इसके लिए आपके सब के सेवा के लिए कल सुबह से यह एम्बुलेंस अपने सब के लिए कारियर रथ होगी यह अपनी यूनियन की उपलब दी है जो दो चार इदर उदर घुमरे उनको जाकर के समझा दो अटल विहारी वाजपई जी की कविता है बड़ी सुन्दर प्यारी सी कविता है तोटे मन से कोई खड़ा नहीं होता तोटे मन से कोई खड़ा नहीं होता और छोटे मन से कोई बड़ा छोटे मन से कोई बड़ा उनको जाकर के कह दो हमारे यूनियन का और हमारे रामकदम साफ का दिल बड़ा है इधर उधर मत भागो आजाओ हमारे साथ सब मिल करके काम करेंगे कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती तुम जाकर के एक एक को पकड़ो तो बचे की दे दस बीद बचे आजाएंगे अपने आप राजू श्रीवास जी है क्या गए अच्छा वैनिटी वैन में है गए ठीक है उनका काम कर लेता हूँ उन्होंने एक जोग बता है बता के समापति का विराम कर लेता हूँ हमने कैसे चोकन ना रहना चीए अब यह विनोध है विनोध को विनोध की तरह सुनना वियंग को वियंग की तरह सुना जाता है एक आदमी बार-बार आकर के एक सलुन के बाहर सलुन के मालिक से पूछा करता था कि भाई साब कितनी देर लगेगी तो सलुन के मालिक बाहर जो लोग बेठे दस-बिस लोग बेठे लोग देख करके कहा करता था एक घंटा लगेगा जैसे ही वो सुने एक घंटा लगेगा वैसे ही वो पूछने वाला आदमी रुके नहीं तुरंट भाज जावे फिर दूसरे दिन सलुन के मालिक को भाई साब कितना समय लगेगा ओ मालिक बाहर कितने लोग है देख करके उससे कहे आदा घंटा लगेगा वो आदमी रुके नहीं फिर चला जावे तिसरे दिन फिर से कितना समय लगेगा सलुन का मालिक कहे कि और सवा घंटा लगेगा उसने देखा कि जला यह आदमी बार बार आता है यह आदमी बार बार आता है सलुन के बाहर रुकता है और पूछता है कितना समझ जाएगा पता नहीं इसको दाड़ी करने है बाल काटने है क्या करने पर दुबारा लोट करके नहीं आता उसने गुरुखा को बलाए गुरुखा इदर आओ गुरुखा होगा उत्तरा खंड का गुरुखे को बलाए गुरुखा इदर आओ उसे बला बो शाब जी गुरुखा ये पता करो आदमी आता किदर से है और जाता किदर है बिचारा गुर्खा नेपाली था ओ गया छान मिन करके लोट आया मालिक ने पूछा गुर्खा इदर आओ तुमने पता किया ओ आता किदर से था और जाता किदर था निपाली गुर्खे ने जवाब दिया ओ शाप जी वह आता किदर से था उमको मालूम नहीं पर जाता तुम्हारे घर जरूर है यह जो दस बिस भोकने वाले कुटे जो है यह कहा जाते हैं यह राम कदम को अच्छे से पता है मेरे नाद में लगने का प्रयासों न करें यहीं बोलने के लिए मैंने बताया अब की वार आते समय तो आमदार करके आये था तुम लोग सब लोग अगर भगवान को अच्छे से मनोती मांगो तो अगली वार मैंने भी जित किये कि मैं भी मंत्री बन के यहाँ पर आऊंगा और मैं मंत्री बनने के बाद राम कदम मंत्री पत की गाड़ी में लाल बत्ती की गाड़ी में नहीं बेटेगा मेरे जितने यहाँ पर मजदूर अलाइड के जो यूनियन के जो मेंबर है इन मेंबर के बच्चे मेरे उस लाल बत्ती के गाड़ी में पहले घुमेंगे उसके बाद राम करम उस लाल बत्ती के गाड़ी में बेटेगा आओ हम तुम सब मिलकर के सवाप का काम करें दुआ का काम करे अरे जगाई से जगाई से महनत अपने जगणा भी सर्त हो जब डॉप्टर कह देता है कि आज तेरा आखरी दिन है रिष्टेदारों को बुला लो तब पता चलता है कि मैं अब तक जीवन ही नहीं जी सका अरे क्या होता है जीवन जीवन ये होता है अगर अपने पडोस में कोई भूका है अपने पडोस में कोई प्यासा है अगर हमने जाकर कि उसको कुछ खिलाया तो उसे कहते है जीवन उसे कहते है दुआ उसे कहते है सवाव मैं ऐसे union के member चाहता हूँ जो union का member भरे गरीब हो पैसे से गरीब हो पर मेरा union का member वो दिल से मुकेश अम्मानी से भी अमीर होना चाहिए ये मेरी ख्वाईश है रास्ते में कोई भिकारी दिख जाया और भूका है ऐसा अगर दिख जाया तो मेरे union का member मेंबर खुदका डब्बा निकाल करके उसमेंसे एक रूटी निकाल करके उसको क्ला है तो मैं समझेगा वाह यह मेरे यूनियन का मेंबर है कि सिस्वास में चड़ जाये और बस्ट में कोई बूरी माह खड़ी है और कोई उड़ जाये और उसbra sacred मैं को जगा दे मैं समझूंगा ओँ मेरे यूनियन का मेंवर है if you wait me सवाब की도 तुनिया बनाना चाहता हूं को मैं मेरे में मर उससे दौाऊं के काम कराना चाहता है के इसके लिए आपका किसी का भी यूनियन छोड़के कुछ भी काम रहा तो आप बेशक घाट को पर में मेरे निवास पर रईवार के पूरे दिन आ सकते हैं खुद के मुझे बोलना नहीं चाहता पर एक बार घाट को पर में मेरे घर पर आ करके देखना मेरे घर पर जब दर्बार लगता है रईवार के दिन तो दर्बार देखने के बाद आप खुद बोलोगे कि ये दर्बार महराश का सबसे बड़ा दर्बार होता है और उस दर्बार में काम करने की स्टाइल है जट पाट रिजल्ट क्या स्टाइल है ऐसा यूनियन का अध्यक्ष पसंद है नहीं है है पसंद अगर नहीं है तो कल से चला बस इतना ही बोलूँगा संजु बाई और कुछ रहा है आपकी टोपी बड़ी पसंद है अगले साल यही पेनाना मुझे संजु जी और कुछ गये साल संजु बाई शेप में थे यह साल थोड़े ज़रा अध्यक्ष कितर हो गए माफी चाहता हूं बहुत बड़े व्यक्ति हिंदुस्तान के उदित नारें जी आये हैं हम सब लोग जोरदार तालिया बजा करें कि खड़े ओकर कि उनका संब्मान करें आये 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 साल बहुत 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 मैंने देखाने तक सब्सक्राइब अलो प्रदीप शर्मा के परिवार के लोग जो भी आये हैं उनको उपर मंच पर आना है उनके लिए जो भी हमारे माननी चेर्मेन और जनरल सिकर्टीर ने सोचा है वो उनको मदद होगी परदीप सर्मा के परिवार के लोग मंच पर आयें लग एक परिवार ने तो यर आखिए गर्वार्टीर आयें जाखे शालो जो दो सिकर्टीर ने चार्टीर वाल्क है अधस्पार्ण देखाए। अपने लोग खाड़ जा ले अब धाशन बहुत सुन ले आए आपने हम लोग अगर जोड़दार तालिया बजा है तो उदीज जी से कोई गाने का मुखड़ा सुन लेते हैं लेट परदीप शर्मा की वाइफ उपर आ जाए प्रदीप शर्मा की वाइफ प्रीज उपर आ जाए आप सब को मेरा नमस्कार वेरी वेरी हैपी रिपब्लिक डे गंतंत्र दिवश की बहुत सारी शुब कामना है इस स्टेज पे हमारे इतने महानुभाव आधर निये सब रा सब लोग यहां सामने उपस्थित हैं मैं आप सब लोगों को अभीनंदन करता हूं और खास करके फिल्म स्टूडियोज सेटिंग एंड एलाइड मजदूर यूनियन के 33 वावार्स को सब के लिए बहुत-बहुत बधाईयां देता हूं ऐसे खुशी की अफसर पे मुझे भ भी मुझे बहुत याद किया और आप सब लोगों ने याद किया मैं आप सब लोगों का अभारी हूं और भविश्य में मेरे से कोई भी छोटा सा काम होगा तो मैं हमेशा तैयार रहूँगा धन्यवाद आज के दिन में जो है धरती सुनहरी अंबर नीला हर मौसम रंगीला ऐसा देश है मेरा बोले पपी हा को यलगाए सावन घिर के आए ऐसा देश है मेरा हाँ ऐसा देश है मेरा हाँ ऐसा देश है मेरा वन दे वन दे वन दे जैहन है हमारे बीच परदीप मिस्त्री जो के एक्सिडेंट हो गया था उनका देथ हो गया था उनकी वाइप है हमारे चेर्मेंस आप के हाथो से छे लाग पांच जार आट सो इक्षिस का चेक दिया जा रहा है उदिजी साथ में आए पिटा रिज़ेश है अभी एक लाख और यूनियन से दिया जाएगा और एक नया अभी एक चार-पांच दिन पहले की बात एक प्राइबेट साधी था, उसमें एक लाइट मैं था, उसका देथ हो गया था, एक कुमेट मालिक से बात करके हमारे चेर्मेन साब हम लोगों ने प्राइबेट काम का उसको साड़े आठ लाग दिला है और एक लाग इंसोरेंस का साड़ फ्री में दिया है हमारे यूनियन, हमारे मेंबरों को, हम चाहते है चेर्मेन साब उधित नराइन साब के हाथ से उद्गाटन किया जाए, टीपे अगरवाल जी के साथ में, मित्रो, साहिला जी और जो लोगों भी साथ में आए, गेस्ट, प्लीज आवे, इम्तियाज जी, मित्रो, फेस्बूक, रामकदम जी से फेस्बूक से जुडने के लिए, आप सभी लोग, रामकदम जी का फेस्बूक आइडी नोट करिए, रामकदम जी का फेस्बूक आइडी है, facebook.com slash ramkadam, मैं फिर से दोराता हूँ, facebook.com slash ramkadam, सभी लोग रामकदम जी से फेस्बूक में जुड़के, उनके आने वाले कारक्डूमो नके आने वाली योजनाओं के बारे में, जानकरी, समय समय पर पा सकते हैं, और रामकदम जी दोरत किये कई, अच्छे खारों के, आप लोग सराना कर सकते हैं प्लीज प्लीज बियन जी आये बियन तिवारी सर शाहिला जी प्लीज बियन जी आये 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 अगर बच्चे है तो बच्चे नहीं है तो उनके फैमिली में से कोई भी एक आदमी आये प्लीज रामचंदर रायकर जी का रायकर जी की लड़की है पलवी जिसके 10th में 94.56% नमबर आये हैं उनको गुजारिश है कि पलवी को लेकर वो स्टेज पर आ जाएं उनका मेंबर्शिप नमबर है 8861 उसके बाद केदारनाथ नाविक जिनका लड़का है कृती कांथ जिसके 10th में 89.40% नमबर आये हैं उनको गुजारिश है वो स्टेज पर आ जाएं केदारनाथ नाविक जिनका मेंबर नमबर है 33706 33706 उसके बाद 12th स्टेंडर यानि के बारवी के कांथिलाल यादव जिनका मेंबर्शिप नमबर है 9042 उनका लड़का है आनंद कुमार जिसके बारवी में 87.20 यानि के 87.20 नमबर आये हैं और उसके बाद संजे चोहान जिनका मेंबर्शिप नमबर है 31343 उनकी डॉर्टर है उनकी बिटिया है कंचन जिसके बारवी में 86 परसेंड नमबर आये हैं ये जिन बच्चों का मैं नाम ले रहा हूं वो किर्पया मंच पर आ जाएं या उनके पेरेंट्स यहां पे हों मम् स्टेज पर आ जाएं उसके बाद 15 जया नगपा पुजारी जिनका मेंबर्शिप नमबर है 8878 उनकी बिटिया है हर्शिता ती वाई भीकॉम में जिनके 82 परसेंड नमबर आये हैं उसके बाद 9064 9064 उपेंद्र कुमार साहा जिनका लड़का है विपुल जिसके टी वाई भीकॉम में 81.57 यानिके 81.57 परसेंड नमबर आये हैं यह जिन बच्चों का मैं नाम ले रहा हूं वो मंच पर आ जाएं उसके बाद है 7761 नन किशोर शिरके जिनकी बिटिया है प्रगती जिसने B.A.L.L.B. किया है एड़ोकेट हैं वो B.A.L.L.B. नन कुमार शिरके 7761 उनका मेंबर्शिप नमबर है उनसे गुजारिश है कि वो अपने बच्चों को ले कर मंच पर आ जाएं कि अधर कुमार शिरके जो जिसने B.A.L.L.B. यानि के वकालत किया है बहुत बहुत बधाई उनको कि अख़ो सब बच्चे और उनके पेरेंट्स यो हैं वो इस तरफ आ जाए लोगी है न सब पादम भूशन उदित नारायन जी का बहुत बहुत स्वागत एस्सेशन की तरफ से पादम भूशन उदित नारायन जी जिनकी आवाज दिलों में मिठास घोल देती है बहुत बहुत स्वागत और साथ ही बार बार धन्यवाद करना चाहता हूं हैमर गृप का है हैमर गृप जो हमेशा से इस एससेशन के साथ जुड़ा हुआ है और बहुत ही अच्छी सर्विसिस हमेशा से दी जाती है है हैमर गृप के दिवारा मंच पर सेल्फी प्रति हो गिता चलते हुए पदम विभूशन आपका नाम क्या सर्थ तीन मुरगंस को आपने नाम दिया यहां पर आनंद कुमार कंचन अपने पूश्पेगरा एक बार आफिस वाला कोणे ज़त क्या जुत उन गश्पेगरा इंगार यहां आफिस नाम भीनले फिस वाला आफिस वाला एक ग्यों टेर र questo रमजान पेंटर एक हमारा पाच्छे दिन पहले एक्सिडेंट में देथ हो गया उसको हमारी यूनियन ने चेर्मेन साब के समती से उसको गोद लिया हुआ है उसकी पढ़ाई से लेके साधी तक उसकी लड़की का यूनियन करेगी एक लड़की को हम लोगो ने गोद लिया पढ़ाई से लेके साधी तक करेंगी हुप ऱ…. थझ अ श डgener, का अ झासर का Magic अबसिष़ाइध एक जता है थमीवी करेंने घराकी जाने करें लियर किर था दो सकति बोचसे वी लिर्डानी है थे लेख dovो रपी बदाश मोझस से ⁮साओ था कि मीटिंग के अध्याच टीपी अग्रवाल जी का हम लोग बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं कि इतना समय अपने बीजीट समय में से निकाल के इतने दर हमारे साथ बैठे हमारे मेंबरों का मेंबरों को प्रोसान के उसके बहुत बहुत धन्यवाद नहीं राम को लंड़ी शेरी टीपी अग्रवाल जी का स्वागत करते हुए हमारे जनल सेकेटरी गंगेश्वर शेरिवास्तव जीब टीपी अग्रवाल जी का बहुत बहुत धन्यवाद जो इतने वक्त जो है हमारी एस्सेशेशन को दिया बहुत बहुत थैंक्यू सर थैंक्स लॉट पूरी एस्सेशेशन की तरफ से स्मृती चिन देते हुए गंगेश्वर शेरिवास्तव लुट जीब लुट है हुआई लूएाँ अपनो आपनो प्रकास चर्का अभी ने प्रकास ची बहुत बहुत धन्यावाद आपके आने के लिए इतना वक्त देने के लिए बहुत बहुत धन्यावाद शुक्रिया वक्त का भाव है इसलिए थोड़ी चीजें जो है वहती शिक्र वैभव देसाई जी का समान करते हुए गंगेश्वर श्रीवास्तव जी थैंक्यू वैभव सर्थैंक्स अलॉट भाईयो बच्चो बच्चे आए सब बच्चो को गुरु जी बिन जी उसको देखे जाए प्लिस अलो बच्चो और सबसे बड़ी बाद मैं माफी चाहता हूँ कि अगले साल भी ट्राफी लाट्री नहीं हो पाया था इस साल भी नहीं हो पाया क्योंकि 10 बजे के बाद बंद हो जाएगा लेकिन हम लोग अपने आफिस में लाट्री करेंगे उसकी वीडियो रिकार्डिंग रखेंगे जो चाहिए जिसको चाहिए जब चाहिए आके देख सकता है कितने तारीको रखना है ने ने तारीक पिक्स नहीं दिखाना है ठीक है धन्यवाद भाई अब मापी चाहता हूँ कि लाट्री नहीं हो पाई है समय का भाव है दस बजे के बाद माइक जो है वो अलावड नहीं है तो जो लाट्री का जो प्रोसेस रहता है वो ऑफिस में जो भी मेंबर्स होंगे उन सब के सामने किया जाएगा उसका वीडियो निकाला जाएगा आप सब लोग वहाँ पर पारदर्शिता से वो सारा का सारा प्रोसेस जो है वो देख पाएंगे आपके आने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद मैं बियन तिवारी जी और शुक्ला सर से अनुरोद करूँगा कि जो बच्चे जिनोंने दसमी बारवी और टीवाई बिकॉ में अच्छे नंबर लिये हैं अच्छे नंबरों से पास हुए हैं उनका सम्मान किया जाए वो सब बच्चे और उनके पेरेंस इस तरफ आजाएं इस स्टेज के पास लाओ बच्चों का सभी बच्चों का ट्राफी जो है वो आप स्टेज के पास ले आएं सभी बच्चों सबसे पहले कार्तिक नायक कार्तिकांत नायक बियान तिवारी जी उनको बियान तिवारी जी कार्तिकांत नाविक को थेंक्यू कार्तिकांत बहुत अच्छे लगेरो अच्छे से पढ़ाई करो बहुत बढ़िया अगला जो है वो नाम है पलवी रायकर भी अंतिवारी जी पलवी जी ने आई पलवी जी के पिता जी जो है वो है पलवी नायकर बहुत-बहुत धन्यवाद योगेश जी बहुत-बहुत धन्यवाद अगला नाम है प्रगती शिर्के प्रगतिशिर के जो अपनी मेहने से वकील बनी है उनके पिता जी को बहुत बहुत बड़ाई धन्यवाद अगले नाम आनन्द कुमार आनन्द आनन्द जितने नमबर आपके आए हैं उतने में तीन बच्चे पास हो जाते हैं बहुत बहुत बधाई आपके बियंतिवारी जी योगेस जी बहुत बहुत धन्यावाद अगला नाम जो है वो है कंचन चोहान का थालूं गुड़ आननद लगे रहो इसी तरह से अगला नाम है कंचन जी का कंचन कंचन नहीं आई है उनके पिता जी उनके पिता जी है बहुत बहुत धन्यवाद बियन सर योगेश जी का कंचन जी को बहुत बहुत मुबारक बाद अगला नाम है विपुल सहा विपुल खुद आयो हमेống है विपुल बियन्त लिवारी जी योगेश जी समानित करते होँ विपुल को विपुल बहुत अच्छे इसी तरह से लगे रो, अच्छे से पढ़ाई करो, बहुत कमाल काम किया है अपने, विपुल के बाद नाम है हर्शिता पुजारी का, हर्शिता पुजारी, हर्शिता पुजारी, हर्शिता पुजारी, वो शायद यहां पर नहीं आई है, हर्शिता सर, योगे सर, बहुत-बहुत धन्यवाद बच्चों का होसला अफजाई करने के लिए सनलत्य बच्चों का होसल सुद्धा वाद भीकाई थे नाम का है, बहुत-भीके सब्सक्राइप समय है प्रेश कुर टॉपल लगार नहीं है कर सकते हैं जोते हुए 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 रिपर महने सकत label है, आतपने साहलानों है, इसे ज़ादा पस्टेंट इस जाधा रहेगा थिने, ई आप मखेस ? बहुत है। शिर्वास्ताफ जी मुहम्मद अली खान को सम्मानित करते हुए थैंक यू सर शिर्वास्ताफ जी मुहम्मद अली खान करते हुए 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 शिर्वास्ताफ जी मुहम्मद अली खान ऊा Rs. अब भूज़ियां गाल बूज़ागा झालिए इसाट को रोगना मैं इसलो फेटी वर भूज़ा इस्वा में सब्सक्राइब कर दोज़ा जब दो परो, हैं जब जब दोज़ा है, जब फीटाइब है? तो आना नहीं तो वहां आके जिख्रिक मत करना कुछी फाइदा नहीं वो लिख्के देना ही पड़ेगा तो को चार को आठ को पंदरा को तीस को वो आना ही पड़ेगा ऑफिस में उसके बगर नहीं अब है यह सब इसका अरेज़्मेंट करना है ना सब मिलकशार कि आदा यकल पर तो बंदी है कल पर सो बंदी कि अरे यह अपना फोड़ों है को आज आज जाए यह सब पलंगाइफ गष्करी करने है ना नोह ना हम प्रच्वों प्रच्व ना ना जा ने पाट्वण कं नह पाट्वण अगलू राम जतन जी को सम्मानित करते हुए जो अभी तक सब को सम्मानित कर रहे थे राम जतन जी उनको सम्मानित करते हुए गुपता जी समाईल प्लीस बहुत जन्यवाद काफी लोगों का स्वागत नहीं हो पाया उसके लिए माफीच आठा हुए लेकिन दिल से जो भी हमारी स्टेज पर है उनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद और ट्राफी ट्राफी तो एक हमारी प्रथा है कि सम्मान करने का लेकिन हम जो लोग को नहीं सम्मान करने का उनको दिल से नमन करता हूँ उनकी उनका सम्मान करता हूँ सम्भानित करने की प्रथा को आगे बढ़ाते हुए गंगेश्वर श्रिवास्ताव जी यह बात भी अंतिवारी जी का सम्वान करते हुए क्या वाद है बहुत ही बढ़िया मनोज गुपता जी को सम्वानित करते हुए बियन तिवारी जी और गंगेश्वर श्रिवास्ताव जी मनोज भाई बहुत बहुत धन्यवाद जी बिना बियन जी को लिए जाना मत नहीं यहां का काड़ कंसल हो जाएगा हैमर ग्रूप का बहुत बहुत धन्यवाद हमेशा की तरह इस पूरे कारेकरम का संचालन बहुत ही बखुबी उनके द्वारा किया गया बुक का विमोचन करते हुए बियन तिवारी सर गंगेश्वर श्रिवास्तव जी योगेश जी योगेश जी भी सर खोलिए योगेश जी बियन तिवारी जी गंगेश्वर श्रिवास्तव जी association की book का विमोचन करते हुए बहुत बढ़िया film studio setting and allied मजदूर union 33 years of बहुत सुन्दर magazine अशोग जी को सप्रेम निमंतरन देते हुए अशोग जी का सम्मान करते हुए अशोग भाई साब का सम्मान करते हुए अशोग जी का सम्मान करते हुए गंगेश्वर जी बियन तिवारी सर योगेश जी का सतकार बहुत फूरी फिल्मों के प्रोडूसर अशोग जी अशोग दूबे जी बहुत पूरी फिल्मों के बहुत बड़े प्रोडूसर प्रोडूसर के डिस्पूट चेर्मेन और अलाइड मजदूर यूनियन के कमेटी मेंबर और एडवाईजर और आपको बता जेतो हमारे हाँ यह प्रोडूसर ये स्योशन में चार लीडर है जो के हमारे मेंबर है असोग दूबे दीपक चवदरी नवीन सिंग अब इंडस्ति के है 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 कर दो कर दिशाए धिया धिक्या कि वह ने है हाई हुड है आप ड़ है ऌर अध्या पॉर्टीन आपकें एक इस रखने आप Really आपकें मैं आपकें अजया है इपार। झाल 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 कि वह एसोचेशन हर वर्ष जो है गणमानने अव्यक्तियों को अथितियों को यह सब्सक्राइब अबगिति नुर यह सब्सक्राइब और अजयों कि वार्ष ए की ऊाया अजयों को यह सब्सक्राइब आंदे चथिति